Hello students, welcome to Magnet Brains. My name is Abhishek Pandey, your teacher for social science. So Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आपको सभी क्लास, सभी सब्जेक्ट के videos free of cost provide किए जाते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि कुछ वीडियोस देखने के बाद ना तो आपको कोई सब्सक्रिप्शन लेना है, ना ही कोई पैकेज परचेज करना है, because best quality content best teachers के साथ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड किया जाता है। आप magnet brains को फेसबुक पर, टेलीग्राम पर और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, सो that कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट आप मिस ना करें। सो आज आपके लिए एक नया सेशन लेकर आया हूं और ये जो सेशन यहाँ पर होगा ये क्लास 9th के स्टूडेंट्स के लिए है और सोशल साइंस का जो सेगमेंट आज हम यहाँ पर कवर करेंगे इसका नाम क्या है, इसका नाम है history. ठीक है, तो history का ये चैप्टर नंबर 1 है जिसका नाम है फ्रेंच रिवॉल्यूशन। ठीक है, तो इसका अगर आप देखोगे तो इसके जो टॉपिक वाइज वीडियोज़ हैं वो भी आपको प्रोवाइड किए गए हैं, ncert जो सॉल्यूशन वीडियोज़ हैं वो भी आपको प्रोवाइड किए गए हैं, इसका वन शॉट रिवीजन वीडियो जिसमें एक बार में ही पूरा चैप्टर जो है वो आपको समझाया गया वो भी आपको प्रोवाइड किया गया है। तो अब जो हमारा समय है वो यहाँ पर क्या है कि वो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को करने का है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस क्या होते हैं भाई, देखिए जो एग्जामिनेशन में जिनके आने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होती है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, क्योंकि ncert में जो क्वेश्चंस होते हैं वो लिमिटेड होते हैं, है ना, तो कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस की रिक्वायरमेंट होती है, तो उन एक्स्ट्रा क्वेश्चंस को इन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के तहत हम यहाँ पर कवर करने वाले हैं। ठीक है, तो मैं आपको यहाँ पर ये रिकमेंड करना चाहूँगा कि आप में से जिन भी स्टूडेंट्स ने, है ना, ये फ्रेंच रिवॉल्यूशन का वन शॉट रिवीजन वीडियो नहीं देखा है, आप उस वीडियो को ज़रूर देखो। तो उससे क्या होगा कि आपको पूरा history जो है वो यहाँ पर पता चल जाएगा, कौन कौन से इवेंट्स हुए, उससे क्या चेंजेस आए, इवेंट्स क्यों हुए, उनके बारे में आपको जानकारी मिल जाएगी। फिर उसके बाद इन क्वेश्चंस को सॉल्व करना जो है वो एकदम आसान काम आपके लिए यहाँ पर हो जाने वाला है। ठीक है, तो इन्हीं सब चीज़ों को फुलफिल करते हुए आज का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का जो सीरीज़ है वो हम यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। ठीक है, और इसमें एक चीज़ आप ये ध्यान रखिएगा कि इस सेगमेंट को मैंने 3 पार्ट में डिवाइड किया है। ठीक है, जैसे अगर आप देखोगे तो इसमें आपको यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस होंगे जो आपको वेरी शॉर्ट देखने को मिलेंगे, है ना, कुछ क्वेश्चंस होंगे जो आपको यहाँ पर शॉर्ट आंसर टाइप देखने को मिलेंगे, है ना, कुछ क्वेश्चंस ऐसे होंगे जिसमें हम लोग क्या करेंगे कि जो वेरी लॉन्ग होंगे और जहाँ पर भी मैप की रिक्वायरमेंट होगी, मैप बेस्ड भी जो क्वेश्चंस हैं वो हम यहाँ पर करने वाले हैं। ठीक है, तो ये सब चीज़ें मैं आपके साथ यहाँ पर डिस्कस करूँगा जो कि आपके एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन देखो दिया है कि इन 1774, है ना, 1774 की बात हो रही है, the Louis 16 of the Bourbon family of kings ascended the throne of. ठीक है, अब इसमें से भी अगर आप देखोगे ना तो कई सारे क्वेश्चन इसी क्वेश्चन से आपके बन जाएंगे, है ना। जैसे पहली बात, लुइस 16 जो है वो राजा कब बना, 1774 में बना।
लुइस 16 जो है वो यहाँ पर किस फैमिली से बिलोंग करता था? बॉर्बोन फैमिली से जो है वो यहाँ पर बिलोंग करता था। 1774 में फ्रांस का राजा कौन था? लुइस 16 था। लुइस 16 जो है वो कहाँ का राजा बना, मतलब कि कहाँ की गद्दी पर जो है वो यहाँ पर बैठा, तो वो फ्रांस की गद्दी पर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। फ्रांस की जो राजधानी है ये पेरिस है आज के टाइम पीरियड पर, और अभी जो वहाँ के प्रेसिडेंट हैं, है ना, जो जब मैं वीडियो यहाँ पर रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो उनका नाम है इमैनुअल मैक्रॉन, ठीक है। तो इमैनुअल मैक्रॉन जो है वो पेरिस फ्रांस जो है उसके यहाँ पर प्रेसिडेंट आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो लुइस 16 याद रखिएगा 1774 में राजा बना, बॉर्बोन फैमिली का, और फ्रांस का राजा आपको देखने को मिला। Question number 2, what was newly elected assembly called? जो न्यूली इलेक्टेड असेंबली थी उसका नाम यहाँ पर क्या था? तो देखो अब क्या है कि चैप्टर तो पूरा मैं एक्सप्लेन नहीं करूंगा आपको, है ना, क्योंकि ये क्वेश्चंस हैं, चैप्टर्स के ऊपर ऑलरेडी हमने बहुत मेहनत करके आपको सेशंस जो है वो प्रोवाइड कर दिए हैं, ठीक है, तो आप उनको देख लीजिए। अभी हमारा मेन पर्पस ये होगा कि उन्हीं चीज़ों को रिकॉल करें हम, है ना, जो भी आपने पढ़ा है उन चीज़ों को रिकॉल करके उनके क्वेश्चंस के जो आंसर्स हैं वो हम यहाँ पर लिख पाएँ। तो ज़्यादा एक्सप्लेनेशन नहीं प्रोवाइड करूंगा, बट जितना भी रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन, जो रीजनेबल यहाँ पर रिस्ट्रिक्शन नहीं, जितना रीजनेबल यहाँ पर आप ये कह सकते हैं कि एक्सप्लेनेशन रिक्वायर्ड होगा उतना मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। अब इस क्वेश्चन को डायरेक्टली यहाँ पर आप देखिए, जो नई असेंबली यहाँ पर थी, इलेक्टेड असेंबली, उसको क्या बोलते थे? तो उसको कन्वेंशन जो है वो यहाँ पर कहा जाता है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। मैंने अपने वन शॉट रिवीजन वीडियो में इन सब चीज़ों को याद रखने का एक बहुत अच्छा तरीका भी बताया हुआ है, तो आप उस वीडियो को भी जो है वो ज़रूर यहाँ पर देखिएगा, ठीक है। सो यहाँ पर क्या हुआ कि न्यूली इलेक्टेड जो असेंबली है इसका नाम है कन्वेंशन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the burden of financial activities of state during the old regime, है ना। ओल्ड रिजीम का मतलब जब यहाँ पर ये मोनार्की वाला टाइम पीरियड था, तो आप ये कह सकते हैं कि जो फाइनेंशियल एक्टिविटीज होती थी, है ना, मतलब जहाँ पर भी पैसे वगैरह खर्च होंगे तो उन सब चीज़ों का जो बर्डन था वो किसके ऊपर था भाई? तो आप सभी को पता है कि यहाँ पर फ्रांस में ऐसा होता था कि जो फर्स्ट स्टेट सेकंड स्टेट वाले लोग होते थे इनको टैक्स से जो है वो कंसेशन था, है ना, कि आपको टैक्स वगैरह यहाँ पर पे नहीं करना है। लेकिन जो थर्ड स्टेट वाले लोग यहाँ पर होते थे उनको क्या बोला गया था कि आपको टैक्स यहाँ पर पे करने होंगे। तो यहाँ पर इसका जो आंसर होगा, रिजीम में जो यहाँ पर ये खर्चा उठाते थे ये लोग थर्ड स्टेट जो है वो यहाँ पर इसका खर्चा उठाते थे, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो गया इसका, थर्ड स्टेट। क्वेश्चन नंबर 4 देखिए, in France the 18th centuries witnessed the emergence of a social group termed as the, है ना, मतलब कि 18th century, हमेशा याद रखिएगा कि जो 1701 से लेकर, है ना, 1800 तक का टाइम होता है, है ना, ये वाला जो टाइम पीरियड होता है ये क्या कहलाता है, ये 18th century यहाँ पर कहलाएगा। मतलब कि सेंचुरी वाला जो टाइम पीरियड होता है वो क्या होता है, ये एक पीछे चलता है, है ना। मतलब आप ये कह सकते हैं कि 1801 से लेकर 1900 तक का जो टाइम पीरियड होगा ये कौन सी सेंचुरी होगा, ये 19th century होगा। अभी हम किस सेंचुरी में हैं, हम ये 21st century में अपना जीवन यहाँ पर बिता रहे हैं, ठीक है। तो अब आपसे पूछा जा रहा है कि इन फ्रांस में 18th century ने यहाँ पर क्या हुआ कि एक सोशल ग्रुप जो है वो इमर्ज हुआ, उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं मिडिल क्लास, है ना। मिडिल क्लास जो है उसकी इंपॉर्टेंस आज भी आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगी। तो फ्रांस में 18th century में ये ग्रुप जो है वो आपको इमर्ज होता हुआ दिखाई दिया। चलिए क्वेश्चन नंबर 5 देखिए, the constitution of 1791 vested the power to make laws in the, कि जो 1791 में यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया था उसमें ये बोला गया कि भाई अगर कोई कानून है ना, जो फ्रांस में बनाया जाएगा तो कानून बनाने के लिए भी कोई ना कोई एक ऑर्गेनाइजेशन होना चाहिए जो इस काम को कंप्लीट करेगा। तो वो जो ऑर्गेनाइजेशन है ना, जिसके पास लॉ बनाने की पावर थी, उसको क्या बोलते थे, उसको बोलते थे नेशनल असेंबली। तो नेशनल असेंबली जो है उसके पास ये पावर यहाँ पर आ गई, कौन से कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिस पे, 1791 का जो कॉन्स्टिट्यूशन था उसके बेसिस पे इनके पास यहाँ पर आपको पावर देखने को मिलेगी। क्वेश्चन नंबर 6 देखिए दिया है, the constitution began a declaration of the rights of dash. ठीक है, मतलब यहाँ पर क्या है कि जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया था तो उसमें क्या बोला गया कि उसमें जो डिक्लेरेशन ऑफ राइट्स थे, मतलब जो अधिकार यहाँ पर प्रोवाइड किए गए थे, है ना, उसका जो स्टार्टिंग होता है, बिगिनिंग होता है, वो किसको थे, मैन एंड सिटीजन। ठीक है, याद रखिएगा महिलाओं को उतने अधिकार देने की बात यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं करी गई थी, जिसकी वजह से जो महिला यहाँ पर सेक्शन था फ्रांस का, उसने बाद में अलग अलग तरीके से जो बातें हैं अपनी मनवाने के लिए प्रोटेस्ट वगैरह भी यहाँ पर करी। एक आप ये कह सकते हैं कि मूवमेंट भी यहाँ पर आपको चलता हुआ देखने को मिला। सो मैन एंड सिटीजन जो है वो यहाँ पर बताया गया था। ठीक है, उसमें महिलाओं के ऊपर जो है वो राइट्स के बारे में बात नहीं की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the National Assembly of France, ठीक है, voted in April 1792 to declare a war against, है ना, मतलब ये लोग क्या सोच रहे थे, ये लोग ये सोच रहे थे कि हम लोग क्या करते हैं कि भाई जो फ्रांस है ना, फ्रांस के ऊपर अटैक कर देते हैं, है ना। लेकिन यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर उल्टा हो गया। नेशनल असेंबली ने खुद ही बोल दिया कि हम 1792 जो है, है ना, उसमें क्या करेंगे, उसमें इन कंट्रीज के ऊपर जो है वो अटैक करेंगे। तो कौन सी कंट्री थी, एक प्रूशिया था और एक ऑस्ट्रिया यहाँ पर देखने को मिलेगा, जिसमें यहाँ पर ये वोटिंग कर दी गई नेशनल असेंबली में कि इन कंट्रीज के ऊपर अटैक करिए। तो प्रूशिया और ऑस्ट्रिया जो है वो आपको देखने को मिलेगा। आज के टाइम पीरियड पर ऑस्ट्रिया एक बहुत इंपॉर्टेंट कंट्री है, है ना, यहाँ की कैपिटल वियना आपको देखने को मिलेगी, जहाँ पर इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी का हेडक्वार्टर है। बहुत सारे इंपॉर्टेंट हेडक्वार्टर्स आपको देखने को मिलेंगे जो वियना में है। क्वेश्चन नंबर 8 देखो दिया है कि who introduce reign of terror and where, है ना, मतलब कि रीन ऑफ टेरर जो था, रीन ऑफ टेरर का मतलब आप ये कह सकते हैं कि डरावना टाइम, है ना, जब यहाँ पर क्या है कि सब लोग बहुत भयभीत रहते थे। और ये कहाँ पर इंट्रोड्यूस किया गया था, तो याद रखिएगा रॉबर्सपियरे का नाम, रॉबर्सपियरे ने रीन ऑफ टेरर, मतलब जब इसने रूलिंग करी थी ना, तब आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि इनके टाइम पीरियड को हम यहाँ पर क्या कहते हैं, रीन ऑफ टेरर के नाम से जानते हैं। और रीन ऑफ टेरर जो है ये आपको फ्रांस में देखने को मिलेगा। ठीक है, मतलब जो ये आज के टाइम पीरियड पर हम टेररिज्म वगैरह देखते हैं ना, तो ये वहीं से कहीं ना कहीं आप ओरिजिन जो है वो कनेक्टेड आपको देखने को मिलेगा। किसका टाइम पीरियड, रॉबर्सपियरे। तो क्वेश्चन नंबर 8 का आंसर हो गया कंप्लीट।
नेक्स्ट दिया है कि the members of the Jacobin club belong mainly to, है ना, तो जो जैकोबियन क्लब बनाए गए, जैसे रॉबर्सपियरे जो थे ना, ये भी जैकोबियन क्लब में ही थे। सो जो यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो जैकोबियन क्लब यहाँ पर बनाया गया था, इसके जो मेंबर्स थे, है ना, वो यहाँ पर कौन से लोग थे? तो याद रखिएगा जो सोसाइटी के वो सेक्शन था जो यहाँ पर क्या था, लेस प्रॉस्पेरस था, मतलब आप ये कह सकते हैं कि अमीरी नहीं थी, है ना, बहुत ज़्यादा आप ये कह सकते हैं कि अमीरी नहीं थी, प्रॉस्पेरिटी नहीं देखने को मिलेगी। तो वो सारे के सारे जो लोग हैं वो कहाँ पर देखने को मिले, वो जैकोबियन जो ग्रुप है उसमें देखने को मिले। एक्चुअली क्या था कि फर्स्ट स्टेट और सेकंड स्टेट को कोई ज़्यादा दिक्कत तो थी नहीं, प्रॉब्लम किसके साथ हो रही थी, थर्ड स्टेट वाले जो लोग हैं उनके साथ हो रही थी, तो उन्हें ही अपनी बात यहाँ पर उठानी थी। तो इस तरीके के जो क्लब्स हैं वो बनाए गए थे और less prosperous section of the society जो लोग थे वो जैकोबियन क्लब्स जो है उसके मेंबर आपको देखने को मिलेंगे। क्वेश्चन नंबर 10 दिया है, when was slavery finally abolished in French colonies. ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, याद रखिएगा। फ्रेंच कॉलोनीज का मतलब यहाँ पर क्या हुआ कि जैसे मान लीजिए कि प्यारा भारत है, है ना, अब इस प्यारे भारत पर क्या हुआ भाई, प्यारे भारत पर किसका रूल था, यूनाइटेड किंगडम का रूल था। ठीक है, अभी यूनाइटेड किंगडम तो कहाँ पर है, वो तो यूरोप में है, तो भारत क्या है, वो यूरोप का जो एक देश है जिसका नाम है यूके, है ना, उसकी कॉलोनी है। तो क्या होता है कि जहां पर भी फ्रांस का रूल था, है ना, जो फ्रांस का मेन टेरिटरी है उसके अलावा जो भी फ्रेंच कॉलोनीज आपको देखने को मिलती थी, इसका मतलब ये हुआ कि उन पर्टिकुलर कॉलोनीज में भले उनकी लोकेशन आपको अलग जगह पर देखने को मिल रही है, लेकिन वो कॉलोनीज जो है वो फ्रांस के यहाँ पर क्या है, पावर में आपको देखने को मिलेगी, एडमिनिस्ट्रेशन में आपको देखने को मिलेगी, है ना। तो फ्रांस में क्या है कि आप ये कह सकते हैं कि पहले इंडस्ट्रियल लोग यहाँ पर थे, तो उनको स्लेव्स वगैरह की आवश्यकता होती थी अपना काम को कंप्लीट कराने के लिए। तो फाइनली जो यहाँ पर फ्रेंच कॉलोनीज हैं, है ना, वहाँ से स्लेवरी जो है, गुलामी जो है, वो यहाँ पर कब समाप्त करी गई, कब एबॉलिश करी गई, है ना, ये पूछा जा रहा है। तो ये 1848 का जो है वो टाइम था जब स्लेवरी को यहाँ पर ख़त्म किया गया। ठीक है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, slavery was finally abolished in French colonies in 1848। Next question दिया हुआ है कि one important law that came into the effect soon after the storming of the Bastille in 1789 was the। ठीक है, तो आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि जब ये 1789 में, है ना, जो बेस्टाइल यहाँ पर जेल थी, है ना, उसको तोड़ा गया, है ना, वहाँ से लोगों को फ्री किया गया, जो पुलिस थी उनके ऊपर अटैक किया गया। तो इसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट लॉ था, ठीक है, जिसको यहाँ पर क्या है कि वो यहाँ पर इम्प्लीमेंट किया गया, है ना। मतलब आप ये कह सकते हैं कि जो 1789 में ये बेस्टाइल में स्टॉर्मिंग यहाँ पर आपको देखने को मिली, उसके बाद कौन सा लॉ था जो इफेक्ट में आपको देखने को मिला, तो वो था एबॉलिशन ऑफ सेंसरशिप, है ना। सेंसरशिप यहाँ पर क्या होता है कि पहले न्यूज़ में, है ना, रेडियो में, टीवीज़ वगैरह में वही सब चीज़ें दिखाई जाती थी जिनको सरकार यहाँ पर अप्रूव करता था, है ना, या सरकार जो चाहता था कि भाई इस तरीके की चीज़ें ही यहाँ पर क्या है कि सर्वाइव करनी चाहिए सोसाइटी में, बाकी सब चीज़ें सर्वाइव नहीं करनी चाहिए, केवल वही चीज़ें यहाँ पर सर्वाइव होती थी। तो इसका मतलब है कि सेंसर, जैसे आप मूवी वगैरह देखने जाते हो ना, तो सेंसर का एक सर्टिफिकेट आता है इसका मतलब ये हुआ कि देखा गया, देख सकते हैं इसमें सर्टिफिकेट आपको देखने को मिलेगा, है ना, कि किस पर्टिकुलर एज ग्रुप के लिए मूवीज आपको देखने को मिल रही हैं। सो एबॉलिशन ऑफ सेंसरशिप जो है वो यहाँ पर आपको इफेक्ट देखने को मिला कि अब लोग अपनी बात यहाँ पर क्या कर सकते हैं कि कह सकते हैं, उनकी बात बताने में, है ना, किसी भी तरीके की जो रोक टोक है वो यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलेगी। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर 12 दिया गया, what was sceptre, है ना। तो ये मैंने आपको अलग अलग तरीके के जो सिंबल्स थे, है ना, वो यहाँ पर आपको दिखाए थे। तो उसी में से क्या है कि स्केप्टर अगर आप देखोगे तो ये सिंबल ऑफ रॉयल पावर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। मतलब उनका जो कॉन्स्टिट्यूशन वगैरह था ना, उसमें जो बिल ऑफ राइट्स वगैरह आपको देखने को मिलेंगे, उसमें एक फोटो थी, उसमें अलग अलग तरीके के आपको सिंबल्स देखने को मिलेंगे। तो उन सिंबल्स का अपना अपना एक अलग अलग मीनिंग है, वो भी मैंने आपको पढ़ाया हुआ है वन शॉट रिवीजन वीडियो में। सो स्केप्टर बेसिकली क्या होता था, रॉयल पावर जो है वो उसको यहाँ पर इंडिकेट करता था, ठीक है। रॉयल पावर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। Which theory was proposed by the Montesquieu? Montesquieu के द्वारा कौन सी थ्योरी जो है, है ना, वो यहाँ पर प्रपोज करी गई थी। सो मॉन्टेस्क्यू ने यहाँ पर ये बोला था कि पावर का डिवीजन यहाँ पर होना चाहिए, theory of division of power, मतलब पावर किसी एक के पास नहीं होना चाहिए, है ना, पावर का डिवीजन यहाँ पर होगा तो चीज़ों का इंप्लीमेंटेशन जो है वो यहाँ पर सही तरीके से होगा। अब मॉन्टेस्क्यू जो है उनकी थ्योरी अगर आप देखोगे तो आज हमारे देश में भी इंप्लीमेंटेड है, है ना। हमारे यहाँ पर लेजिस्लेटिव ब्रांच, एग्जीक्यूटिव ब्रांच और जो जुडिशियल ब्रांच है उन सब का जो काम है वो यहाँ पर आपको डिफरेंट डिफरेंट देखने को मिलता है, है ना। तो मॉन्टेस्क्यू जो है उनका यहाँ पर theory of division of power जो है वो एक थ्योरी आपको देखने को मिलेगी। Who propose the social contract theory, है ना। तो सोशल कॉन्ट्रैक्ट जो यहाँ पर थ्योरी है, तो सोशल कॉन्ट्रैक्ट जो है ना ये किताब है, है ना। ये थ्योरी किसने प्रपोज करी थी? सो यहाँ पर याद रखिएगा जीन जैक्स रूसे जो है उनकी ये थ्योरी है जिसका नाम है सोशल कॉन्ट्रैक्ट। आपसे डायरेक्टली एमसीक्यू में ये भी पूछा जा सकता है कि ये किताब किसकी है, तो याद रखिएगा रूसे या फिर जीन जैक्स रूसे जो है, ठीक है, इनकी किताब है जिसका नाम है सोशल कॉन्ट्रैक्ट। ये सब वन मार्कर वाले क्वेश्चन है भाई, है ना, और ये आपको इसमें से टू मार्कर वाले क्वेश्चन भी मिलेंगे और एमसीक्यू फॉर्मेट में भी जो क्वेश्चन है वो डायरेक्टली यहाँ पर पूछे जा सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि 15 वाला कि women in France won the right to vote in, है ना। मतलब कि पहले क्या हुआ कि कॉन्स्टिट्यूशन वगैरह तो बन गया था इनका, लेकिन महिलाओं को जो है इक्वल राइट्स नहीं प्रोवाइड किए गए। जो पॉलिटिकल राइट होता है, वोटिंग का राइट्स, वो महिलाओं को नहीं दिया गया था। तो क्वेश्चन आपसे ये पूछा जा रहा है कि जो महिलाएं थी उनको फ्रांस में वोटिंग राइट्स कब से दिए गए? तो 1946। हमारे देश को जैसी इंडिपेंडेंस यहाँ पर मिली, हमने बिल्कुल स्टार्टिंग से यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज जो है वो फॉलो किया, है ना, कि सभी लोगों को यहाँ पर क्या है कि आपको जो है वो पॉलिटिकल राइट्स देने हैं, मतलब वोटिंग राइट्स आपको देने हैं, है ना। तो हमारे देश में तब से ही है, लेकिन फ्रांस में अगर आप देखोगे तो 1946 में यहाँ पर है। अच्छा, अगर आपसे कोई पूछे कि पहली कंट्री है ना जिसने महिलाओं को वोटिंग राइट्स दिए, फर्स्ट कंट्री जिसने यहाँ पर क्या किए कि महिलाओं को वोटिंग राइट्स दिए, उसका नाम क्या है? तो याद रखिएगा ये आपको न्यूजीलैंड यहाँ पर देखने को मिलेगा। ठीक है, तो न्यूजीलैंड जो है वो पहली कंट्री है जिसने यहाँ पर क्या किए थे, महिलाओं को वोटिंग राइट्स यहाँ पर प्रोवाइड किए थे। फ्रांस ने 1946 में किए। What did the French Revolution of 1789 stand for? ठीक है, कई बार एमसीक्यू में यही पूछ लेंगे कि फ्रेंच रिवॉल्यूशन कब है, 1789 में आपको देखने को मिलेगा। तो इसका मतलब यहाँ पर क्या है, है ना? तो याद रखिएगा फ्रेंच रिवॉल्यूशन का इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर भी एक गहरा प्रभाव पड़ा है, है ना। काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं वो फ्रेंच रिवॉल्यूशन से हमने अपने जो नेशनल मूवमेंट था या कॉन्स्टिट्यूशन था उसमें अडॉप्ट करी हैं, जिसमें आइडियाज़ ऑफ लिबर्टी है ना, इक्वलिटी और फ्रेटर्निटी। तो लिबर्टी, इक्वलिटी और फ्रेटर्निटी वाला जो कॉन्सेप्ट है ये हमने कहाँ से बोरो किया, ये फ्रेंच रिवॉल्यूशन से बोरो किया है जो कि 1789 का है। लिबर्टी मतलब स्वतंत्रता, इक्वलिटी मतलब समानता और फ्रेटर्निटी मतलब भाईचारा, है ना। तो ये तीनों चीज़ें जो हैं ये हमारे लिबर्टी, इक्वलिटी और फ्रेटर्निटी वाला जो कॉन्सेप्ट है ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में भी है और ये फ्रेंच रिवॉल्यूशन से इंस्पायर्ड आपको देखने को मिलता है। क्वेश्चन नंबर 17 दिया हुआ है कि name the special tax levied by the church on peasants. ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, आपसे ये बोल सकते हैं कि एक पीजेंट्स जो होते थे, है ना, जो यहाँ पर किसान वगैरह होते थे, उनके ऊपर चर्च के द्वारा एक स्पेशल टैक्स जो है वो यहाँ पर लगाया जाता था। ठीक है, तो उसका नाम यहाँ पर क्या है, तो इसका नाम है तिथ। ठीक है, tithe was the special tax levied by the church on the peasants. ठीक है, तो अब मुझे एक बात ये बताइएगा, एक क्वेश्चन आपके लिए है कि भाई जो तिथ यहाँ पर होता था इसमें क्या होता था, ठीक है, मतलब इसमें क्या कितना टैक्स देना होता था, है ना, इसका पर्पस यहाँ पर क्या होता था। तो आपको ये जो है ना ये कमेंट सेक्शन में यहाँ पर बताना है कि जो तिथ यहाँ पर होते थे वो यहाँ पर क्या होते थे। ठीक है, इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में यहाँ पर बताइएगा। ठीक है, थोड़ा बहुत रिवीजन जो है वो मैं आपको ज़रूर करवाता रहूँगा बीच बीच में, है ना, ताकि आप चीज़ों को अच्छे से सीख पाएँ। क्वेश्चन नंबर 18 देखो दिया है कि on what principle was voting conducted in the state general, है ना, जो स्टेट जनरल थे वहां पर वोटिंग जो है वो किस प्रिंसिपल के बेसिस पे यहाँ पर कंडक्ट करी गई थी। So each state having one vote was the principle on which voting was conducted in the state general. ठीक है, स्टेट जनरल की जब यहाँ पर मीटिंग हुई तो यहाँ पर क्या हो रहा था कि जो फर्स्ट स्टेट, सेकंड स्टेट, है ना, थर्ड स्टेट वाले लोग थे वो यहाँ पर देखने को मिले। तो अब यहाँ पर क्या है कि फर्स्ट और सेकंड स्टेट को तो कोई प्रॉब्लम नहीं थी, है ना, तो वो क्या बोले कि भाई हर एक स्टेट का एक वोट होगा। तो थर्ड स्टेट वाले बोले कि आपको तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, मेन प्रॉब्लम तो हमें है, है ना, और हमारे में अगर हम वोट देंगे और हम अपोजिट भी बोलते हैं तो आप दोनों तो एक ही जैसा बोलोगे, है ना, तो हम तो यहाँ पर हार ही जाएंगे भाई। उनने बोला ऐसा नहीं होना चाहिए, यहाँ पर ये होना चाहिए कि भाई सब लोगों के अलग अलग वोट होने चाहिए और उसके बेसिस पे हमें क्या करना है कि हमें जो है वो डिसीजन लेना है। So each state having one vote, लेकिन वो लोग नहीं माने। फिर ये लोग क्या हुआ कि टेनिस कोर्ट पर यहाँ पर आ गए थे, है ना, कि नहीं हम लोग यहाँ पर जो है इस बात को बिल्कुल एक्सेप्ट नहीं करेंगे। लेकिन स्टेट जनरल में जो वोटिंग का क्राइटेरिया यही था कि सभी स्टेट, मतलब कि तीन स्टेट थे, फर्स्ट सेकंड थर्ड, है ना, तो वो सबका यहाँ पर क्या होगा, एक ही वोट होगा। Was the principle on which voting was conducted in the state general, ठीक है। लेकिन थर्ड स्टेट वाले जो लोग थे इसके अगेंस्ट में थे, और इसके आप ये कह सकते हैं कि अगेंस्ट में होते हुए वो लोग यहाँ पर बाहर निकल गए और उन्होंने फिर जो मीटिंग वगैरह हुई थी उस पर पार्टिसिपेट नहीं किया था। चलिए अगली बात करते हैं, what is a guillotine. तो गुलेटिन के बारे में मैंने आपको बताया था, है ना, वो जो जिसमें चाकू जैसा था और नीचे गिर के जो गर्दन काट देता था, है ना, वही है guillotine. So guillotine is a device consisting of two poles and a blade with which a person is beheaded. It was named after doctor Guillotin who invented it, ठीक है। तो इसमें क्या था, वो जब जैसे एक स्टूल जैसा नहीं देखने को मिलता था, ये यहाँ पर ऐसे रहते थे, है ना, दो पोल्स हैं, यहाँ पर आपको ये इस तरीके से ब्लेड देखने को मिलता था, है ना, यहाँ पर लोगों की गर्दन जो है वो रखी जाती थी, ये ब्लेड नीचे की तरफ गिरती थी और ये क्या करती थी, उनकी गर्दन जो है वो कट कर देती थी, है ना। तो ये गुलेटिन है और डॉक्टर गुलेटिन ने जो है इसको इन्वेंट किया था और इससे लोगों की जो गर्दन है वो उड़ा दी जाती थी, है ना। तो इसलिए गुलेटिन जो है ये आपको फ्रेंच रिवॉल्यूशन में बड़े स्केल पर देखने को मिलेगा। What idea did the law tablet convey, है ना, लॉ टैबलेट जो है वो यहाँ पर कौन सा आइडिया जो है वो कन्वे करता है कि convey the idea that law is the same for all and all are equal before it, ठीक है। लॉ टैबलेट मतलब जो वो वहाँ पर आपको अलग अलग तरीके के सिंबल्स देखने को मिलते हैं ना, जो मैंने आपको बताया फ्रेंच रिवॉल्यूशन में अगर आप देखोगे तो अलग अलग तरीके के सिंबल्स हैं। सो यहाँ पर क्या है कि आपसे बोला जा रहा है कि लॉ टैबलेट क्या बोलता था, लॉ टैबलेट बोलता था कि भाई लॉ जो है वो सभी के लिए समान है और सब लोग उसके सामने बराबर हैं, है ना, किसी के लिए यहाँ पर डिफरेंशिएटेड जो बिहेवियर्स हैं वो देखने को नहीं मिलेंगे, ठीक है, सब कुछ जो है वो एकदम समान आपको देखने को मिलेगा, लॉ सबके लिए बिल्कुल इक्वल यहाँ पर है। Who was the leader of the Jacobian club, है ना, जैकोबियन क्लब जिसमें लेस प्रॉस्पेरस जो लोग थे सोसाइटी के वो मेंबर्स यहाँ पर थे। तो आपसे पूछा जा रहा है कि जैकोबियन क्लब के लीडर कौन थे, तो रॉबर्सपियरे जो है ना, वो आपको लीडर देखने को मिलेंगे, जिनके रूलिंग टाइम पीरियड को हम रीन ऑफ टेरर के नाम से भी यहाँ पर जानते हैं। रॉबर्सपियरे इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, what was the state generals. State general मतलब यहाँ पर क्या है कि एक पॉलिटिकल बॉडी थी and was controlled by the French monarch. तो स्टेट जनरल एक पॉलिटिकल बॉडी थी, जो भी डिसीजन वगैरह लेना होता था वो यहाँ पर होते थे, फ्रेंच जो भी मोनार्क होते थे, है ना, राजा, वो यहाँ पर मीटिंग बुलाते थे, अलग अलग जनरल वाले जो लोग होते थे स्टेट वाले, उनकी मीटिंग यहाँ पर होती थी और जो भी डिसीजन वगैरह होता था वो यहाँ पर फाइनल किया जाता था। लेकिन यहाँ पर क्या है कि जो भी चीज़ें फाइनल होंगी ना वो मीटिंग में ही फाइनल होगी, राजा अपने हिसाब से फाइनल नहीं करेगा, है ना। लेकिन राजा के पास पावर ये थी कि कब बुलाना है वो आसानी से उस टाइम पीरियड पर जो स्टेट जनरल्स की मीटिंग थी वो यहाँ पर बुलाई जा सकती थी। तो ये एक पॉलिटिकल बॉडी थी, राजनीतिक बॉडी थी, और जो भी चीज़ें यहाँ पर फाइनल करनी होती थी वो इस बेसिस पे यहाँ पर फाइनल की जाती थी।
क्वेश्चन नंबर देखो 23 दिया हुआ है कि why were images and symbols use in the 18th century France. ठीक है, इमेजेस और सिंबल्स को जो है वो क्यों यहाँ पर प्रयोग किया जाता था? ऑब्वियस सी बात है, है ना, ताकि लोगों के अंदर वो इमेज जो है वो यहाँ पर क्रिएट करवाई जा सके। ठीक है, तो अगर आप देखोगे why were images and symbols use in the 18th century France, so the majority of men and women in 18th century France could not read and write, है ना। वो लोग यहाँ पर क्या है कि ना तो पढ़ सकते थे ना तो लिख सकते थे। So images and symbols were frequently used instead of printed words to communicate important ideas. तो जो भी यहाँ पर आइडियाज़ वगैरह आपको स्प्रेड करने हैं उसकी जगह पर आप लिखते नहीं थे कुछ, है ना। यहाँ पर क्या है कि जो अलग अलग तरीके के सिंबल्स हैं इनका यूज़ किया जाता था और इन सिंबल्स का यूज़ करके जो भी मैसेज होते थे वो लोगों को कम्युनिकेट यहाँ पर किए जाते थे। तो ये इसका पर्पस था और ये इस तरीके से यहाँ पर काम करता हुआ आपको देखने को मिलता था। तो ये हो गए हमारे टोटल 23 हमने very short answer type question किए। ठीक है, I hope आपको ये एक नंबर दो नंबर में कैसे कैसे क्वेश्चन यहाँ पर आ सकते हैं वो यहाँ पर समझ में आए होंगे। आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा, बहुत सारे क्वेश्चन हम यहाँ पर करेंगे और बहुत सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। एडिशनल मैं इन्फॉर्मेशन भी आपको बताता चलूँगा ताकि ओवरऑल आपका ये चैप्टर जो है वो अच्छी तरीके से यहाँ पर प्रिपेयर हो जाए। कोई भी डाउट अगर आपके मन में आता है तो आप कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हो। मैं पर्सनली अपने वीडियोस के जो कमेंट सेक्शन है उनको मॉनिटर करता हूँ, देखता हूँ। कोई भी रीजनेबल क्वेश्चन होगा I will personally answer. ठीक है, तो अब हमारा जो अगला सेशन होगा इसमें हम यहाँ पर क्या करेंगे, मतलब सेक्शन जो होगा इसमें हम शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस जो हैं उनका डिस्कशन यहाँ पर करने वाले हैं। तो क्वेश्चन नंबर 24 देखिए आपके सामने यहाँ पर आ चुका है। Question number 24 short answer type question है और इसमें देखो बोला जा रहा है कि who was Robespierre and why is his reign referred as the reign of terror. ठीक है, दो क्वेश्चन आपको यहाँ पर दिए गए हैं और मतलब ये क्वेश्चन जो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, और इस क्वेश्चन को आपको अच्छी तरीके से प्रिपेयर करना है, ये एग्जामिनेशन में आपके डायरेक्टली पूछा जा सकता है। दो क्वेश्चन में यहाँ पर क्या दिया गया है कि रॉबर्सपियरे थे कौन, और दूसरी बात यहाँ पर यह है कि जब वो रूल कर रहे थे, है ना, उनका जब टाइम पीरियड था तो उस टाइम पीरियड को रीन ऑफ टेरर जो है वो यहाँ पर क्यों कहा जाता है। ठीक है, ये चीज़ आपको यहाँ पर बतानी है। तो जिन लोगों ने इसका वन शॉट रिवीजन वीडियो देखा होगा, चैप्टर देखा होगा, मैंने बहुत अच्छी तरीके से डिस्कस किया था कि ये वजह क्या थी, इनके इस टाइम पीरियड को रीन ऑफ टेरर क्यों कहते थे, रॉबर्सपियरे यहाँ पर कौन थे, ये सब चीज़ें मैंने आपको बताया हुआ है, है ना। अब इसको क्या करना है कि क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, आंसर के फॉर्मेट में आप कैसे लिखोगे, है ना। तो शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है तो 3 से 4 पॉइंट पे हम इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को यहाँ पर कंप्लीट करेंगे। तो बोला जा रहा है कि Robespierre was the leader of Jacobins club which led a successful revolt and came to power. Robespierre ruled France from 1793 से लेकर 1794, है ना। तो दो तीन चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। पहली बात यहाँ पर क्या है कि ये जैकोबियंस क्लब जो है ये आपके आंसर में आना चाहिए, है ना, क्योंकि रॉबर्सपियरे जो थे वो क्या थे, जैकोबियंस क्लब के लीडर थे।
और उसके बाद यहाँ पर क्या है कि इन्होंने एक सक्सेसफुल रिवॉल्ट किया था जैकोबियन क्लब्स ने, और ये लोग यहाँ पर पावर में आए थे। और उसके बाद जो लीडर थे रॉबर्सपियरे, उनके पास यहाँ पर कमांड आपको देखने को मिलेगी। 1793 से लेकर 1794 तक का जो टाइम पीरियड था, है ना, फ्रांस में, वो रॉबर्सपियरे के लीडरशिप में आपको देखने को मिलेगा। His rule is referred as the reign of terror because he followed a policy of severe control and punishment. ठीक है, इनको हम रीन ऑफ टेरर क्यों कहते हैं? टेरर का मतलब यहाँ पर आप ये कह सकते हैं कि डर। तो लोगों के बीच में जब इनका टाइम पीरियड था तो बहुत डर था। उस डर का रीज़न क्या था? क्योंकि ये क्या करते थे कि चीज़ों के ऊपर अपना बहुत अच्छी तरीके से कंट्रोल यहाँ पर दिखाते थे, है ना, मतलब ऐसी कोई चीज़ नहीं होनी चाहिए जो इनको यहाँ पर फेवर ना करे। और दूसरी बात यहाँ पर यह है कि अगर मान लीजिए कि कोई कुछ गलत करता है, है ना, तो उसको सीवियर पनिशमेंट भी यहाँ पर दी जाती थी। तो अब यहाँ पर क्या है कि चीज़ों के ऊपर कंट्रोल है, लिबर्टी बहुत ज़्यादा नहीं है। और दूसरी बात यहाँ पर यह है कि ये अगर कोई गलत करता है तो पनिशमेंट भी यहाँ पर सीवियर आपको मिलती हुई दिखाई देगी, और इसी वजह से रीन ऑफ टेरर इनके टाइम पीरियड को कहा जाता था। All those who were considered enemies by him or who did not agree with him or with his methods were arrested, imprisoned and then tried by a revolutionary tribunal. ठीक है, मतलब जो लोग क्या करते थे कि इनसे डिसएग्रीमेंट दिखाते थे, चाहे इनकी पॉलिसीज से देख लीजिए आप, चाहे इनकी मेथड से देख लीजिए, चाहे इनके जो एनिमीज थे उनको अरेस्ट किया जाता था, और जो रिवॉल्यूशनरी यहाँ पर ट्रिब्यूनल होते थे उनके द्वारा उनको यहाँ पर ट्राई किया जाता था। If found guilty they were executed. और अगर मान लीजिए कि उनकी गलती यहाँ पर पता चलती थी तो आप ये कह सकते थे कि उनको समाप्त कर दिया जाता था, एग्जीक्यूट कर दिया जाता था। और इसी वजह से आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि रॉबर्सपियरे का जो रीन था, है ना, उनका जो टाइम पीरियड था, उसको हम क्या बोलते हैं, रीन ऑफ टेरर के नाम से यहाँ पर जानते हैं। ठीक है, तो अगर ये क्वेश्चन यहाँ पर आएगा आपको रीजन बताना पड़ेगा। तो आपने यहाँ पर रॉबर्सपियरे के बारे में बता दिया, है ना, क्यों कहते हैं इनके टाइम पीरियड को रीन ऑफ टेरर, वो बता दिया, और एक एग्जाम्पल भी यहाँ पर दे दिया कि भाई उनके टाइम पीरियड पर क्या किस तरीके से चीज़ें यहाँ पर होती थी। तो ये कंप्लीट आंसर यहाँ पर हो गया। अगर आप इतना लिख देंगे तो आपको पूरे नंबर जो है वो यहाँ पर जरूर मिल जाएंगे। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 25 बोला जा रहा है कि how was the French society organise before the revolution of 1789, है ना, मतलब कि जो 1789 का टाइम पीरियड था उससे पहले जो फ्रेंच सोसाइटी थी वो किस तरीके से ऑर्गेनाइज थी, है ना, मतलब कि उसमें जो पूरा का पूरा सिस्टम था वो किस तरीके से स्टेब्लिश हुआ था, है ना, किस तरीके से वो काम करता था, ये चीज आपको यहाँ पर बतानी है। कब बतानी है? कब से पहले? 1789 से पहले यहाँ पर सोसाइटी किस तरीके से थी वो चीज आपको यहाँ पर बताना है। सो बोला जा रहा है कि the French society was divided into the sections called estates, namely first estate consisting of the clergy, है ना, मतलब आप यहाँ पर ये देख सकते हैं आपकी बुक में एक डायग्राम भी बना हुआ था, है ना, जो मैंने आपको पढ़ाया भी था। First state, second state, third state. First state में कौन कौन से लोग आते हैं, सेकंड स्टेट में कौन कौन से आते हैं, थर्ड स्टेट में कौन कौन से आते हैं, ये चीज़ हमने डिस्कस करी थी। तो अब यहाँ पर क्या है कि 1789 का जो रिवॉल्यूशन यहाँ पर हुआ, उस टाइम पीरियड पर अगर आप देखोगे तो सोसाइटी जो है वो कई अलग अलग तरीके के जो सेक्शंस हैं उसमें यहाँ पर डिवाइडेड थी। अगर इन सेक्शंस में हम देखेंगे तो यहाँ पर क्या बोला जाता था, इनको स्टेट के नाम से यहाँ पर जानते थे। और स्टेट भी कितने थे, तीन स्टेट्स आपको देखने को मिलेंगे। जैसे पहला वाला स्टेट अगर आप देखोगे तो इसमें क्या था, क्लर्जी। क्लर्जी बेसिकली यहाँ पर क्या है कि ये वो लोग हैं जिनका एसोसिएशन चर्च के साथ आपको देखने को मिलेगा, मतलब कि थोड़ा हायर अथॉरिटी वाले लोग यहाँ पर होते थे। तो पहले स्टेट में यहाँ पर क्लर्जी यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं। दूसरी बात अगर आप देखोगे तो सेकंड स्टेट है, सेकंड स्टेट में आपको नोबिलिटी यहाँ पर देखने को मिलेगा। और थर्ड स्टेट में यहाँ पर क्या है कि ऑल, ठीक है, commoners including big businessman, trader, merchant, court official, lawyers, peasants, artisans, labourers and जो भी सर्वेंट्स हैं वो आपको थर्ड स्टेट में देखने को मिलेंगे। तो एक चीज हमको यहाँ पर ये भी समझ में आ रही है कि ये तीन अलग अलग तरीके के स्टेट थे, है ना, जिसमें थर्ड स्टेट में वो लोग हैं जिनके ऊपर अलग अलग तरीके के टैक्सेशन सिस्टम यहाँ पर इंप्लीमेंट किए जाते थे। क्योंकि आप सबको पता है कि जो पहला स्टेट था और सेकंड स्टेट था, है ना, इनको यहाँ पर क्या है कि टैक्स से एग्जेम्प्ट किया गया था, मतलब इनको टैक्स वगैरह पे नहीं करना होता था। लेकिन थर्ड स्टेट में क्योंकि देखोगे अगर आप तो ज़्यादातर लोग हैं, है ना, जैसे बिजनेसमैन हो गए, ट्रेडर हो गए, मर्चेंट हो गए, कोर्ट ऑफिशियल्स हो गए, लेबरर्स हो गए, सर्वेंट्स हो गए, ये सब लोग किस में आ रहे हैं, ये थर्ड स्टेट में यहाँ पर आ रहे हैं। मतलब कि थर्ड स्टेट बाकी दोनों स्टेट से क्या था कि बड़ा था, है ना, और इनके ऊपर जो है वो आप ये कह सकते हैं कि चीज़ों का कंट्रोल ज़्यादा था, टैक्सेशन वगैरह जो है वो इनके ऊपर इंप्लीमेंट किया जाता था। तो 1789 से पहले जो सोसाइटी थी वो तीन स्टेट्स में यहाँ पर डिवाइडेड थी, है ना, मतलब कि उनके बीच में आपको डिफरेंशिएशन देखने को मिलेगा, है ना। फर्स्ट स्टेट में क्लर्जी हो गए, सेकंड स्टेट में नोबिलिटी आपको देखने को मिलेंगे, और थर्ड स्टेट में बहुत सारे लोग थे जो यहाँ पर इंक्लूडेड आपको देखने को मिलते थे, ठीक है। तो ये चीज़ आप यहाँ पर डायरेक्टली आंसर के रूप में लिख सकते हो और आसान क्वेश्चन था, है ना, इसमें कोई बहुत ज़्यादा आपको अलग से कुछ नहीं करना है, सिंपल सा क्वेश्चन था। चलिए, और इसमें और क्या पॉइंट दिए हुए हैं कि the members of the first two state, that is the clergy and the nobility, enjoyed certain privileges by birth, है ना। सिंपल सी बात है कि उन लोगों को यहाँ पर क्या है कि कुछ प्रिविलेजेस जो है वो यहाँ पर दी गई थी, है ना। प्रिविलेजेस का मतलब यहाँ पर क्या होता है, क्योंकि भाई आप इस पर्टिकुलर स्टेट में बिलोंग करते हो तो आपको यहाँ पर क्या है कि कुछ चीज़ें ऐसी होंगी जो बाकी लोगों को अवेलेबल नहीं होंगी लेकिन आपको अवेलेबल होंगी। इसका रीज़न क्या है, क्योंकि आप इस पर्टिकुलर स्टेट से यहाँ पर बिलोंग करते हो। कौन से स्टेट वाले, फर्स्ट और सेकंड, मतलब कि क्लर्जी और नोबिलिटी वाले जो लोग थे उनको बाय बर्थ कुछ यहाँ पर प्रिविलेजेस थी जो यहाँ पर इंजॉय करने को देखने को मिलती थी।
They were exempted from paying taxes to the state, ठीक है, और उनको यहाँ पर टैक्स वगैरह जो है वो भी यहाँ पर पे नहीं करना होता था, ठीक है। The members of the state has no political right and social status, मतलब आप ये कह सकते हैं कि इनके पास कोई पॉलिटिकल राइट्स यहाँ पर नहीं थे और कोई सोशल स्टेटस आपको देखने को नहीं मिलेगा। The entire burden of taxation fell on the third estate, all economic functions were performed by them, है ना। जितने भी इकोनॉमिक फंक्शन यहाँ पर होते थे, जैसे ये सोशल स्टेटस वगैरह है ना, ये लोग क्या है कि इनका बिल्कुल अलग तरीके से आपको देखने को मिलेगा, लेकिन जो भी इकोनॉमिक फंक्शंस वगैरह होते थे, है ना, उस टाइम पीरियड पर जो भी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ उस देश में आपको देखने को मिलेगी, वो आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि इन्हीं के द्वारा यहाँ पर परफॉर्म की जाती थी। तो I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा और इस क्वेश्चन का आंसर आपको कैसे देना है ये बात भी एकदम क्लियर हो गई होगी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में देखो दिया हुआ है, क्वेश्चन नंबर 26 है आपके सामने। क्वेश्चन नंबर 26 में यहाँ पर बोला गया है, ठीक है, एक बार क्वेश्चन पढ़ लेते हैं पहले। Describe the incident that led to the storming of the Bastille, है ना, जो ये बस्टाइल वाला जो प्रिजन था, ठीक है, यहाँ पर किस तरीके से ये एक्सीडेंट या इंसिडेंट जो है वो हैपन हुआ था, तो उसके बारे में बताना है कि वो इंसिडेंट क्या था जिसकी वजह से यहाँ पर बेस्टाइल जो प्रिजन है इसको यहाँ पर अटैक कर दिया गया था और अलग अलग तरीके के जो रिजल्ट्स हैं वो आपको देखने को मिले, है ना, मतलब वो इंसिडेंट्स के बारे में आपको बात करनी है। सो बोला जा रहा है कि while the National Assembly was busy at Versailles drafting a constitution, the rest of the France was seething with the turmoil. मतलब कि नेशनल असेंबली में क्या हो रहा था, नेशनल असेंबली में बेसिकली जो कॉन्स्टिट्यूशन है, है ना, किसका, जो फ्रांस का कॉन्स्टिट्यूशन है उसको यहाँ पर ड्रॉ किया जा रहा था, लेकिन बाकी जगह पर अगर आप देखोगे तो फ्रांस में जो सिचुएशन थी वो उथल पुथल वाली सिचुएशन यहाँ पर चल रही थी। A severe winter had meant a bad harvest, the prices of bread rose, ठीक है। अब जब यहाँ पर क्या है कि विंटर वाली कंडीशन जब ज़्यादा यहाँ पर क्रिएट होती है, जहाँ पर ठंडी ज़्यादा होती है वहाँ पर फसल का जो प्रोडक्शन है वो उतने बड़े स्केल पर नहीं होता है, ठीक है, ये सब हमको पता ही है। तो अब यहाँ पर क्या हुआ कि फ्रांस में उसी टाइम पीरियड पर अगर आप देखोगे तो विंटर की सिचुएशन जो थी वो बहुत ज़्यादा सीवियर हो गई, बहुत ज़्यादा ठंड पड़ने लग गई, जिसकी वजह से अगर आप देखोगे तो ओवरऑल जो यहाँ पर चीज़ों का प्रोडक्शन होना चाहिए वो उतना प्रोडक्शन जो है वो आपको देखने को नहीं मिला, ठीक है। और इसी वजह से यहाँ पर क्या है कि जब प्रोडक्शन यहाँ पर नहीं होगा तब आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि जो ओवरऑल यहाँ पर प्राइस होंगे, ठीक है, वो आपको बढ़ते हुए दिखाई देंगे, है ना। मतलब कि जो टोटल प्राइस यहाँ पर था वो क्या था, वो चीज़ों का यहाँ पर बढ़ रहा था। Often bakers exploited the situation and hoarded supplies, ठीक है। और उसके बाद जो बेकर्स थे, जो लोग यहाँ पर चीज़ों की सप्लाई करते थे, तो वो यहाँ पर क्या हो रहा था कि वो सही तरीके से नहीं हो पा रही थी, है ना। मतलब होर्डिंग वाली सिचुएशन यहाँ पर हो रही थी, लोग इकट्ठा करके रख रहे थे, जमाखोरी यहाँ पर हो रही थी, जिसकी वजह से प्राइजेस जो हैं वो और भी ज़्यादा आपको इंक्रीज होते हुए दिखाई दिए। After spending hours in long queues at the bakery, crowds of angry women stormed into the shops, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर क्या हुआ कि जो बहुत देर तक वेट करने के बाद भी सामान यहाँ पर नहीं मिलता था, और सामान जब यहाँ पर नहीं मिला तो जो महिलाएं थीं वो यहाँ पर क्या है कि उन्होंने शॉप्स वगैरह जो हैं उसके ऊपर भी यहाँ पर अटैक करना यहाँ पर शुरू कर दिया।
At the same time the king order troops to move into the Paris, ठीक है। और आप यहाँ पर ये कह सकते हैं, और उसी टाइम पीरियड पर जब ये सिचुएशन पूरे देश में देखने को मिल रही थी, तब यहाँ पर क्या हुआ कि जो फ्रांस के राजा थे उन्होंने ऑर्डर कर दिया कि सिचुएशन को मूव करने के लिए, है ना, या सिचुएशन को थोड़ा कंट्रोल करने के लिए अपनी ट्रुप्स को ऑर्डर किया कि भाई आप पेरिस में यहाँ पर आ जाइए, है ना, क्योंकि यहाँ पर ओवरऑल जो इन्फ्लेशन की वजह से सिचुएशन थी ये बहुत ज़्यादा सीवियर हो गई थी, है ना। लोग यहाँ पर अटैक करने लग गए थे, लोग खुश नहीं थे, तो इस तरीके की बहुत सारी प्रॉब्लम्स थी। तो राजा ने सोचा कि इनको कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है, और जब चीज़ों का कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी था तो उन्होंने ऑर्डर कर दिया कि भाई पेरिस में अपने ट्रुप्स को यहाँ पर भेज दिए, जिसकी वजह से ओवरऑल सिचुएशन यहाँ पर और भी ज़्यादा आपको ख़राब होती हुई दिखाई दी। और इसी वजह से ये डेट याद रखिएगा, 14 जुलाई को यहाँ पर क्या हुआ कि the agitated crowd stormed and destroy the Bastille, है ना। और मतलब कि उनकी बातें नहीं सुनी जा रही थी, जो प्रॉब्लम वो लोग फेस कर रहे थे उसको सॉल्व नहीं किया जा रहा था, और that is why they have decided कि हम यहाँ पर क्या करेंगे कि भाई बस्टाइल के ऊपर इन्होंने यहाँ पर अटैक कर दिया। तो ये इन्फ्लेशन की वजह से लोगों को खाने पीने की चीज़ें नहीं मिल पा रही थी, महंगाई बहुत ज़्यादा हो रही थी, तो लोगों के मन में गुस्सा था। और राजा को क्या करना चाहिए था कि भाई अगर इनको कोई प्रॉब्लम्स हैं तो उन प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व करना चाहिए था, लेकिन राजा ने क्या काम किया कि इनको कंट्रोल करने के लिए अपने ट्रुप्स को ऑर्डर दे दिया कि आप पेरिस में यहाँ पर एंट्री करो, जिसकी वजह से आप ये कह सकते हैं कि जो क्राउड है, है ना, इसको और भी ज़्यादा यहाँ पर जो है वो रीज़न मिल गया कि यार ये राजा कैसा काम कर रहा है। तो उन्होंने क्या कर दिया कि गुस्से में जो है वो बस्टाइल के ऊपर यहाँ पर अटैक कर दिया और उसको पूरी तरीके से समाप्त करते हुए देखने को मिल गए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 27 देखिए दिया हुआ है कि what do you know about the abolition of slavery in France, ठीक है। जो ये स्लेवरी थी, ठीक है, इसको एबॉलिश किया गया। अभी हमने very short answer type question में भी एक चीज देखी थी कि स्लेवरी जो है, है ना, वो फ्रांस में कब एबॉलिश करी गई, या जो फ्रेंच कॉलोनीज है वहां पर किस तरीके से एबॉलिश करी गई, कौन से ईयर में एबॉलिश करी गई, एक क्वेश्चन अभी हमने इसके पहले देखा था। तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में ये बताओ कि जो फ्रेंच कॉलोनीज हैं वहां पर जो स्लेवरी को समाप्त किया गया वो कौन सा ईयर था, किस ईयर में स्लेवरी को खत्म किया गया। तो अब यहाँ पर देखेंगे कि जो एबॉलिशन ऑफ स्लेवरी है यहाँ पर फ्रांस में, उसके बारे में आप यहाँ पर क्या जानते हो, ठीक है, ये आपको बताना है। सो आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि it was finally the convention which in 1794 legislated to free all the slaves in the French overseas possession, ठीक है। मतलब कि 1794 में एक कानून यहाँ पर बनता है और उस कानून में यहाँ पर ये बोला गया कि जितने भी फ्रेंच ओवरसीज पोजीशंस आपको देखने को मिलेंगे, ओवरसीज पोजीशंस का मतलब यहाँ पर क्या हुआ कि जैसे मान लीजिए कि अगर हम ब्रिटेन के बारे में बात करें तो ब्रिटेन का कंट्रोल कहाँ पर था, भारत में था। तो भारत क्या है, ब्रिटेन का ओवरसीज यहाँ पर जो पोजीशन है वो आपको देखने को मिलेगा, है ना। मतलब वो उनके एरिया में नहीं है, उनका जो टेरिटरी है वहां पर नहीं है, लेकिन टेरिटरी के बाहर एक पर्टिकुलर टेरिटरी है जो जिसके ऊपर उनका कंट्रोल है, है ना। तो इसी तरीके से फ्रांस का भी कई जगह पर कंट्रोल था, तो उसको बोलते हैं फ्रेंच ओवरसीज पोजीशन। तो यहाँ पर बोला गया कि 1794 में एक कानून यहाँ पर बनता है कि जितने भी यहाँ पर स्लेव्स हैं उन सबको यहाँ पर फ्री किया जाए। कहाँ पर, जो भी ये ओवरसीज इनके एरियाज देखने को मिलते थे वहां से।
This however turn out to be a short term measure. However 10 years later Napoleon reintroduce slavery, है ना। उसके बाद यहाँ पर क्या हुआ कि 1794 में इसको खत्म किया गया समहाउ, लेकिन क्या हुआ कि कुछ टाइम के लिए खत्म हुआ और नेपोलियन बोनापार्ट ने यहाँ पर क्या किया कि इसको रीइंट्रोड्यूस यहाँ पर कर दिया, है ना। मतलब कि जो इंडस्ट्रियलिस्ट थे उनको नुकसान होगा, क्यों? क्योंकि इंडस्ट्रियल एरियाज में अगर उनको काम करना है तो यहाँ पर उनको स्लेव्स चाहिए थे, है ना, जो उनके लिए यहाँ पर काम कर सकें, तो उसको यहाँ पर खत्म किया गया था। लेकिन 10 साल के बाद नेपोलियन ने जो है वो स्लेवरी को रीइंट्रोड्यूस किया। तो क्वेश्चन यहाँ पर ये बन सकता है कि फ्रांस में स्लेवरी को रीइंट्रोड्यूस करने वाले कौन थे, तो उनका नाम था Napoleon. Plantation owner understood their freedom as including the right to enslave African Negroes in pursuit of their economic interest. ठीक है, वही मैंने आपको बताया कि जो प्लांटेशन वगैरह वाला काम होता था तो उसके लिए यहाँ पर क्या है कि काम करना पड़ेगा, तो काम करने वाले लोग नहीं होंगे तो डेफिनेटली उनसे जो इकोनॉमिक बेनिफिट हो सकता है वो नहीं हो पाएगा। इसीलिए यहाँ पर क्या डिसाइड किया गया कि हम लोग क्या करेंगे कि जो अफ्रीकन नीग्रोस होते थे, है ना, जो मस्कुलर होते थे और आसानी से काम को कंप्लीट कर सकते थे, तो उनकी यहाँ पर आवश्यकता थी, है ना, जिससे उनके इकोनॉमिक इंटरेस्ट जो है वो यहाँ पर फुलफिल होंगे। और उसके बाद आप ये कह सकते हैं कि स्लेवरी जो है इसको फाइनली अबॉलिश कब किया गया था फ्रांस की जो कॉलोनीज है उसमें, ये था 1848। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि जो स्लेवरी थी उसको फाइनली कब एबॉलिश किया गया, 1848 में फ्रेंच कॉलोनीज जो थी, है ना, वहां से इसको एबॉलिश किया गया। This is very important point. अभी मैंने यही क्वेश्चन आपसे पूछा था और ये डायरेक्टली आपसे पेपर में पूछा जा सकता है। ठीक है, तो एबॉलिशन कैसे यहाँ पर हुआ, और याद रखना मैंने आप लोगों को जब वन शॉट रिवीजन पढ़ाया था तब उसमें मैंने आपको ये बहुत ही क्रिस्टल क्लियर तरीके से समझाया था कि भाई किसने यहाँ पर आया, किसने ख़त्म किया, फिर उसके बाद किस टाइम पीरियड पर एबॉलिशन जो है वो रीइंट्रोड्यूस यहाँ पर होती है, बाद में कैसे ख़त्म किया जाता है। तो ये सब चीज़ें मैंने बताई हुई हैं, उन्हीं के बेसिस पे आपको ये क्वेश्चन का आंसर जो है वो यहाँ पर देना था। ठीक है, तो ये 3 नंबर में आप इतनी डिटेल जो है वो यहाँ पर मेंशन कर सकते हो। चलिए क्वेश्चन नंबर 28 देखिए, write a short note on the document declaration of the rights of man and citizen. ठीक है, तो rights of man and citizens के ऊपर जो है वो आपको एक डॉक्यूमेंट जो यहाँ पर आया था फ्रांस में, उसके ऊपर एक शॉर्ट नोट आपको लिखना है। ठीक है, तो उसके कुछ डिटेल्स जो है वो आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हो। तो बोला जा रहा है कि the declaration of the rights of man and citizen proclaimed freedom of speech and expression to be natural right, है ना, मतलब कि आप अपनी बातें बोल सकते हो, अपनी बातें एक्सप्रेस कर सकते हो, और ये क्या है, ये आपका एक नेचुरल राइट है, है ना। मतलब कि declaration of the rights of man and citizen में ये बात बिल्कुल क्लियर कट बोल दी गई कि भाई अपनी बातों को बोलने का और एक्सप्रेस करने का लोगों को यहाँ पर अधिकार है, और ये अधिकार कैसा है, ये नेचुरल राइट यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा।
जो सेंसरशिप थी वो एबॉलिश कर दी गई, है ना। मतलब यहाँ पर क्या है कि ऐसा नहीं होगा कि केवल कुछ चीज़ें जो है वो आपके फेवर में रहेंगी, है ना, उन्हीं को आप यहाँ पर पब्लिक करोगे, बाकी सब चीज़ों को आप यहाँ पर कट कर दोगे, ये सब चीज़ें खत्म करी गई। मतलब कि जो लोग जिस तरीके से अपनी बात यहाँ पर बोलना चाहते हैं वो यहाँ पर बोल सकते हैं। Newspaper, books and pamphlet flooded French towns and reached the countryside as well, ठीक है। फिर लोगों ने यहाँ पर क्या किया कि लिखना वगैरह जो है वो यहाँ पर स्टार्ट किया, अपनी बातें बताना स्टार्ट करी, जिससे दूसरे लोगों को भी उन पर्टिकुलर थॉट्स के बारे में पता चला। कंट्री साइड का मतलब जो रूरल एरियाज हैं वहाँ पर भी ये चीज़ें जो है वो पब्लिक होने लग गई और लोगों को इसके बारे में जानकारी मिलने लग गई। तो डिक्लेरेशन ऑफ the rights के बेसिस पे ये सब चीज़ें यहाँ पर पॉसिबल हुई। Events and changes taking place in the France were frankly discussed, मतलब कि जो भी परिवर्तन हो रहा था, जो भी चीज़ें फ्रांस में यहाँ पर गठित हो रही थी, है ना, जो भी एक्टिविटीज़ यहाँ पर हो रही थी, उनके बारे में लोगों ने डिस्कस करना यहाँ पर स्टार्ट कर दिया, है ना। मतलब लोग मिलते जुलते थे अलग अलग तरीके की शॉप्स के पास, है ना, वहाँ पर क्या होता था कि जो भी इवेंट्स हैं, जो पढ़े लिखे लोग हैं जिनको पता होता था इसके बारे में, वो लोग डिस्कस करते थे और इससे बाकी लोगों को इसके बारे में जानकारी यहाँ पर होने लग गई। Play, songs and festive processions attracted large number of people. Procession का मतलब यहाँ पर क्या होता है कि जो जुलूस होता है, है ना, जुलूस मतलब जिसमें बहुत सारे लोग यहाँ पर क्या करते हैं कि पार्टिसिपेट करते हैं। तो प्लेस होने लग गए, सॉन्ग्स होने लग गए, अलग अलग तरीके की एक्टिविटीज़ यहाँ पर होने लग गई, जिसकी वजह से बाकी लोग भी यहाँ पर उन पर्टिकुलर इवेंट्स में अट्रैक्टिव यहाँ पर देखने को मिले, है ना, मतलब उन्होंने भी यहाँ पर पार्टिसिपेट किया। दस पीपल could identify, ठीक है, with ideas of liberty and equality easily. और इसकी वजह से आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि लिबर्टी और इक्वलिटी जो है वो चीज़ें भी यहाँ पर आपको देखने को मिली। तो बेसिकली यहाँ पर क्या है कि जो declaration of rights of man and citizen है, है ना, इनसे जो फ्रांस के लोग थे उनमें से कई सारे लोगों को यहाँ पर क्या है कि फ्रीडम जो है वो दी गई, लिबर्टी दी गई, इक्वालिटी दी गई, और उनमें जो सेंसरशिप यहाँ पर थी वो समाप्त करी गई, है ना, freedom of speech and expression को यहाँ पर अपहेल्ड किया गया, ये सब चीज़ें यहाँ पर करी गई थी, ठीक है। तो इसके ऊपर आप ये जो पर्टिकुलर पॉइंट्स हैं ये आप डायरेक्टली यहाँ पर मेंशन कर सकते हो, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 29 देखिए दिया हुआ है कि how was the church responsible for the French Revolution, है ना, फ्रेंच रिवॉल्यूशन में जो चर्च है वो किस तरीके से रिस्पॉन्सिबल है, मतलब आपको क्या लगता है कि चर्च जो है उसको किस तरीके से रिस्पॉन्सिबल यहाँ पर बोला जा सकता है फ्रेंच रिवॉल्यूशन के लिए, ठीक है। अब ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, ये भी आपके एग्जामिनेशन में डायरेक्टली यहाँ पर पूछा जा सकता है, तो इसके बारे में भी आपको ध्यान रखना है। सो बोला जा रहा है कि the members of the जो चर्च हैं उनको क्या बोलते थे, क्लर्जी बोलते थे, belong to the first state, है ना, ये लोग फर्स्ट स्टेट से बिलोंग करते थे। The clergy enjoyed all privileges with no obligation, they lived in a pomp and extravagance extravagance which led to the resentment among the members of the third estate. अब यहाँ पर क्या है कि जो क्लर्जी वाला आपको एक सेक्शन देखने को मिलेगा जिनका एसोसिएशन किसके साथ था, चर्च के साथ था। वो लोगों का जो स्टेटस था वो सबसे ऊपर था। इन लोगों को यहाँ पर कोई टैक्स वगैरह नहीं पे करना होता था और इनकी जो लाइफस्टाइल थी वो यहाँ पर क्या थी कि वो बहुत ज़्यादा यहाँ पर अच्छी तरीके से ये लोग अपना जीवन बिता रहे थे। तो थर्ड स्टेट वालों को लगता था कि यार सारा टैक्स हम पे करते हैं, इकोनॉमिक बर्डन हमारे ऊपर है, है ना, और ये लोग क्या कर रहे हैं कि ये लोग बस अपना जीवन जो है वो इंजॉय कर रहे हैं। तो इसकी वजह से क्या हुआ कि जो रिसेंटमेंट है, है ना, जो थर्ड स्टेट वाले लोग हैं उनके बीच में आपको देखने को मिला। The church was owner of a big chunk of land in France. और दूसरी बात यहाँ पर क्या है कि चर्च के पास जो फ्रांस की बहुत सारी लैंड थी उनमें से मेजर पोर्शन जो है वो आपको चर्च के पास देखने को मिलेगा। दूसरी बात, the church too extracted its share of taxes called tithes from the peasants. ठीक है, उसके बाद यहाँ पर मैंने आपको ये भी बताया था कि जो चर्च है वो जो पीजेंट्स हैं, जो फार्मर्स हैं, उनके ऊपर यहाँ पर क्या करते थे कि जो आपके टोटल यहाँ पर टैक्स वगैरह होते थे वो भी इम्पोज करते थे। उन टैक्स का नाम क्या है, तिथिस आपको देखने को मिलेगा, जिससे यहाँ पर चर्च को जो है वो अपना शेयर मिलता था। Apart from this the church also collected several other taxes, है ना। तिथिस के अलावा भी अगर आप देखोगे तो काफ़ी अलग अलग तरीके के जो टैक्स थे वो यहाँ पर लिए जाते थे। और इसकी वजह से क्या है कि ओवरऑल जो रिसेंटमेंट है, है ना, वो आपको देखने को मिला। और इसकी वजह से लोगों के मन में ये लगा कि मतलब ये फर्स्ट स्टेट वाले जो हैं ये अपने आप को बहुत सुपीरियर मानते हैं, है ना, फर्स्ट स्टेट और सेकंड स्टेट दोनों ऑब्वियसली। तो यहाँ पर क्या है कि इसकी वजह से आप ये कह सकते हैं कि लोगों ने सोचा कि एक बदलाव बहुत ज़रूरी है और यहाँ पर क्या है कि इक्वलिटी जो है वो हमें यहाँ पर इंश्योर करनी पड़ेगी। और इसी वजह से आप ये कह सकते हैं कि इन्हीं सब कारणों की वजह से जो है एक चर्च की जो इमेज थर्ड स्टेट और जो दूसरे लोग थे जिन्होंने इस रिवॉल्यूशन में यहाँ पर अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया, उन्होंने ये सोचा कि हमें बदलाव करना बहुत ज़रूरी है, है ना। तो इन सभी रीजंस की वजह से आप कह सकते हैं कि चर्च जो थे वो फ्रेंच रिवॉल्यूशन के लिए रिस्पॉन्सिबल आपको देखने को मिलते थे। ठीक है, तो ये क्वेश्चन का आंसर यहाँ पर कंप्लीट हो गया। चलिए क्वेश्चन नंबर 30 देखिए दिया है कि state the election process of National Assembly in France. ठीक है, जो नेशनल असेंबली यहाँ पर थी उसकी जो इलेक्शन प्रोसेस थी फ्रांस में वो आपको बतानी है कि इलेक्शन यहाँ पर किस तरीके से जो है वो कंडक्ट यहाँ पर होता था। ठीक है, ये पॉइंट आपको डिस्कस करना है। सो बोला जा रहा है कि the constitution of 1791 vested the power to make laws, ठीक है, in the National Assembly which was indirectly elected. अब देखो 1791 में जो कॉन्स्टिट्यूशन यहाँ पर फ्रांस का बना उसमें ये बोल दिया गया कि भाई जो भी कानून हमारे देश में बनेंगे, है ना, उसकी अथॉरिटी किसके पास है, नेशनल असेंबली के पास है। मतलब कि वो क्या करेगा कि जो कानून है वो यहाँ पर बनाएगा। लेकिन जो नेशनल असेंबली के मेंबर होते थे वो इनडायरेक्टली इलेक्टेड थे। इनडायरेक्टली इलेक्टेड का मतलब क्या हुआ कि जनता डायरेक्टली वोट डालकर उन लोगों को इलेक्ट नहीं करती थी। Citizens voted for a group of electors who in turn close the assembly.
All citizen did not have the right to vote. अब इसमें क्या है कि जो सिटीजन्स होते थे वो इलेक्टर्स को यहाँ पर इलेक्ट करते थे, है ना, और इलेक्टर्स फिर यहाँ पर क्या करते थे कि असेंबली में जो है वो यहाँ पर जो मेंबर्स जाएंगे उनको इलेक्ट करेंगे, ठीक है। जैसे यहाँ पर क्या होता है कि आज के टाइम पीरियड पर यूएसए में अगर आप इलेक्शन देखोगे तो ऐसे ही होता है। वहाँ पर क्या होता है कि जनता वोट डालकर इलेक्टर्स को इलेक्ट करती है और इलेक्टर्स जो है वो जनता के बिहाफ में क्या करते हैं कि जो प्रेसिडेंट के लिए यहाँ पर कैंडिडेट इकट्ठा होते हैं वो लोगों को यहाँ पर मतलब इलेक्ट करती है। तो जनता क्या कर रही है कि जनता डायरेक्टली वोट नहीं डालती है, जनता अपने इलेक्टर्स को जो है वो यहाँ पर इलेक्ट करती है। तो फिर उसके बाद ये असेंबली यहाँ पर बनती है। फिर उसके बाद याद रखिएगा सभी नागरिकों को जो है वो वोटिंग के राइट्स यहाँ पर नहीं दिए गए थे, है ना, मतलब यहाँ पर यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज जो है वो आपको देखने को नहीं मिलेगा। Only man about 25 years of age who paid taxes equal to at least 3 days of labour's wage were given the status of active citizen, that is they were entitled to vote. अब इसमें ये काफी इंपॉर्टेंट चीज है, ये अलग से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे कि भाई एक्टिव सिटीजन यहाँ पर कौन होते थे, है ना। एक्टिव सिटीजन को यहाँ पर वो बोला जाता था जिनके पास राइट टू वोट था, मतलब कि वोटिंग वो लोग यहाँ पर कर सकते थे। लेकिन अगर आपको एक्टिव सिटीजन का यहाँ पर दर्जा चाहिए, है ना, टाइटल चाहिए, तो आपको कुछ कंडीशंस यहाँ पर जो है वो फुलफिल करनी पड़ेगी। पहली बात यहाँ पर क्या है कि 25 साल से आपकी जो एज है वो ज़्यादा होनी चाहिए, और यहाँ पर क्या है केवल मेन की बात हो रही है, है ना, महिलाओं की बात नहीं की जा रही है। 25 साल से आपकी एज यहाँ पर ज़्यादा होनी चाहिए और आपका जो टैक्स है, है ना, मतलब कि जो आप टैक्स पे करते हो वो कितना होना चाहिए। एक लेबर का जो वेज होता है 3 दिन का, है ना, जैसे मान लीजिए कि एक लेबर है वो एक दिन का उसका वेज है 100 रुपये, है ना, तो यहाँ पर 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो गया 300। तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि उस इंसान को जो है वो एक्टिव सिटीजन बोलेंगे अगर वो मेल है, उसकी एज 25 ईयर से ज़्यादा है और वो कम से कम 300 रुपये जो है वो टैक्स यहाँ पर पे करे, है ना। मतलब कि एक लेबर के वेज का एक दिन का जो भी यहाँ पर अमाउंट होता है उसको 3 दिन के हिसाब से जो है वो एटलीस्ट आपको यहाँ पर टैक्स पे करना पड़ेगा, तब हम आपको एक्टिव सिटीजन बोलेंगे और आपको वोट देना जो है वो यहाँ पर उसकी पावर यहाँ पर मिलेगी। To qualify as an elector and then as a member of the assembly a man had to belong to the highest bracket of tax payers, ठीक है। और दूसरी बात, अगर आप यहाँ पर, ये तो वोटिंग राइट, वोटिंग वालों के बारे में बात हो गई है ना कि वोट कौन डाल सकता है, लेकिन अगर मान लीजिए कि आप यहाँ पर इलेक्शन में खड़े होना चाहते हैं या इलेक्टर बनना चाहते हैं, या फिर आप ये कह सकते हैं कि जो ये नेशनल असेंबली है इसके मेंबर अगर आप बनना चाहते हो, तो बोला जा रहा है कि a man had to belong to the highest bracket of tax payers, मतलब कि इनकी जो गिनती है वो उन कुछ लोगों में होनी चाहिए जो देश में सबसे ज़्यादा टैक्स पे करते हो, है ना। मतलब कि आपको बोला जा रहा है कि belong to the highest bracket of tax payers, मतलब कि जो टैक्स पे करते हैं उनमें जो सबसे ऊपर यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। अगर आपको यहाँ पर क्या है कि नेशनल असेंबली का मेंबर बनना है या इलेक्टर बनना है तो आपको टैक्स ज़्यादा पे करना है, ठीक है। तो ये कंडीशन थी और इस तरीके से यहाँ पर नेशनल असेंबली के जो इलेक्शंस होते थे फ्रांस में वो यहाँ पर कंडक्ट किए जाते थे, ठीक है।
चलिए अगली बात करते हैं question number 31, what were the main ideas behind the French Revolution. ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है, याद रखिएगा। फ्रेंच रिवॉल्यूशन के पीछे जो मेन आइडियाज यहाँ पर थे वो यहाँ पर क्या क्या थे वो आपको बताना है। ठीक है, तो अब इसमें भी हम 2-3 पॉइंट जो है वो यहाँ पर लिखते हैं। जैसे पहली बात बोला जा रहा है कि the revolutionary ideas in France were propagated and preached by the famous thinkers and philosophers like Rousseau, Montesquieu, है ना। मतलब कि जो भी यहाँ पर बात हो रही थी, है ना, कि हम किस तरीके के आइडियाज़ की बात कर रहे हैं, है ना, फ्रांस की सोसाइटी जो है वो किस तरीके से होनी चाहिए, किन किन प्रोविजंस को हमको इंक्लूड करना है, किन किन प्रोविजंस को नहीं इंक्लूड करना है। तो ये सब चीज़ें कहाँ से आएंगी, जब इन सब चीज़ों को कोई प्रपोगेट करेगा, है ना, लोगों को इसके बारे में अवेयरनेस पहुंचाएगा। हमारे देश में भी लोगों ने यहाँ पर क्यों सोचा कि भाई हमें इंडिपेंडेंस की आवश्यकता है यहाँ पर, क्यों? क्योंकि लोगों ने बताया है ना कि ब्रिटिशर्स हमारा किस तरीके से जो है वो नुकसान पहुँचा रहे हैं, तब लोगों के मन में ये चीज़ यहाँ पर आई कि भाई ब्रिटिशर्स को यहाँ से भगाना पड़ेगा। नहीं तो ऐसा भी हो सकता है कि अगर हम कुछ बोलते नहीं और कोई हमको यहाँ पर प्रीच नहीं करता, ज्ञान नहीं देता, अवेयर नहीं करता, तो आज के टाइम पीरियड पर भी हो सकता है कि हम गुलाम रहते। तो कोई भी पॉसिबिलिटी हो सकती है। तो कई सारे यहाँ पर क्या है कि जो थिंकर्स हैं और फिलोसोफर्स हैं, ठीक है, उनका बहुत ज़्यादा यहाँ पर योगदान आपको देखने को मिलेगा। जैसे रूसे हैं, मॉन्टेस्क्यू आपको देखने को मिलेंगे। They favoured the abolition of such a social system that supported political, social and economic injustice and discrimination. उन्होंने यहाँ पर ये बोला कि भाई हमें ऐसा जो सिस्टम है, सोशल सिस्टम, जो सामाजिक सिस्टम है, उसको यहाँ पर एबॉलिश करना है जो किसी के साथ किसी भी तरीके का, चाहे वो राजनीतिक हो, सामाजिक हो या आर्थिक अन्याय और डिस्क्रिमिनेशन यहाँ पर करता हो, तो हमें उन सब चीज़ों को यहाँ पर क्या करनी है, समाप्त करना है। और फ्रांस में भी अगर आप देखोगे तो वहां पर क्या है कि स्टेट्स के थ्रू कुछ लोगों को प्रिविलेजेस यहाँ पर प्रोवाइड करी गई थी और कुछ लोगों के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा बर्डन आपको देखने को मिल रहा था, जिसकी वजह से ओवरऑल जो प्रॉब्लम है वो आपको यहाँ पर खराब होती हुई दिखाई दे रही थी। और इसी वजह से हम यहाँ पर ये कह सकते हैं कि ये जो पॉलिटिकल थिंकर्स थे, फिलोसोफर थे, उन्होंने ये बात वहाँ के लोगों के बीच में डाली कि हमें क्या करना है कि डिस्क्रिमिनेशन जो है वो यहाँ पर ख़त्म करना है, है ना। तो ये चीज़ एक दिमाग में आ गई कि सोसाइटी में इक्वालिटी को इंश्योर करना है और जो भी डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है या अन्याय लोगों के साथ यहाँ पर किया जा रहा है उसको खत्म करना है। The French revolutions were also influenced by the triple ideals of the American Revolution, that is liberty, equality and fraternity, and they oppose the privileges enjoyed by the clergy and the nobles. ठीक है, तो अब एक चीज यहाँ पर ये ध्यान रखिएगा, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में भी इन तीन चीजों के बारे में बात करी गई, लिबर्टी है, इक्वालिटी है और फ्रेटर्निटी। इन तीनों चीजों के बारे में हमने बात करी है, मतलब कि स्वतंत्रता यहाँ पर होनी चाहिए, समानता होनी चाहिए और भाईचारा। तो फ्रांस में ये सब चीजें कैसी हुई, क्योंकि सबसे पहले अगर आप देखोगे तो वो कहाँ पर हुआ था, उसी टाइम पीरियड पर अगर आप देखोगे तो अमेरिकन रिवॉल्यूशन भी देखने को मिला। तो वहां पर जिस तरीके से रिवॉल्यूशन हुआ, तो जब एक जगह पर कहीं पर रिवॉल्यूशन होता है और दूसरी जगह पर उस तरीके की कोई उम्मीद की जाती है, तो आप ये समझ सकते हैं कि सामने वाला जो चीज़ होता है उसी से हम यहाँ पर सीखते हैं। तो यहाँ पर क्या हुआ कि जो फ्रेंच रिवॉल्यूशन था ना, उससे पहले यहाँ पर अमेरिकन रिवॉल्यूशन में भी यही सब चीज़ें यहाँ पर देखी गई थी और उसके बेसिस पे यहाँ पर इन्होंने लिबर्टी, इक्वलिटी और फ्रेटर्निटी के बारे में यहाँ पर बात की गई। तो ये सारे के सारे रीजंस थे, है ना, जिसकी वजह से आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि एक आइडिया डेवलप हुआ कि फ्रेंच रिवॉल्यूशन में यहाँ पर हम किस बेसिस पे जो है वो ये रिवॉल्यूशन लाएंगे और किस तरीके की बदलाव की हम यहाँ पर उम्मीद करते हैं, ठीक है। तो ये सारे कॉसेस थे और इस वजह से ये फ्रेंच रिवॉल्यूशन का पूरा का पूरा जो फाउंडेशन था वो यहाँ पर प्रिपेयर हुआ था। क्वेश्चन नंबर 32 देखते हैं। Write some of the main features of the French constitution of 1791, है ना। 1791 में जो फ्रांस का कॉन्स्टिट्यूशन यहाँ पर बना था उसके कुछ इंपॉर्टेंट जो फीचर्स हैं वो आपको यहाँ पर लिखने हैं, है ना, कि जो इंपॉर्टेंट फीचर्स होंगे वो यहाँ पर क्या होंगे उसके बारे में बात करनी है, ठीक है। तो बोला जा रहा है कि the constitution of 1791 vested the power to make laws in the National Assembly which was indirectly elected. Its main objective was to limit the powers of the monarch, है ना। सिंपल सी बात यह है, पहला पॉइंट ये है कि 1791 में जो कॉन्स्टिट्यूशन बना उसमें ये बात बोली गई कि जो पावर होगी किसकी, लॉ बनाने की, जो कानून बनाने की पावर होगी वो किसके पास होगी, वो नेशनल असेंबली के पास यहाँ पर होने वाली है, ठीक है। और ये जो नेशनल असेंबली में लोग यहाँ पर थे वो आपको पता है कि इनडायरेक्टली इलेक्टेड थे। इनडायरेक्टली इलेक्टेड का मतलब क्या हुआ कि जनता डायरेक्टली वोट नहीं डालती थी, पहले इलेक्टर्स यहाँ पर आते थे और इलेक्टर्स जो हैं वो नेशनल असेंबली के जो मेंबर्स होते थे उनको यहाँ पर इलेक्ट करते थे और सभी लोगों को वोटिंग राइट्स यहाँ पर नहीं दिए गए थे। तो नेशनल असेंबली को जो यहाँ पर पावर दी गई थी लॉ बनाने की, उसके पीछे रीजन क्या होगा? सिंपल सी बात यहाँ पर ये थी कि जो मोनार्क था, मोनार्क मतलब जो राजा यहाँ पर था वो अपने हिसाब से काम कर रहा था, तो उसकी पावर को कंट्रोल करने के लिए, रेगुलेट करने के लिए इस तरीके का प्रोविजन लाया गया कि नेशनल असेंबली जो है वो यहाँ पर क्या करेगी, कानून बनाएगी और राजा की पावर को जो है वो हम यहाँ पर कंट्रोल कर रहे हैं। The citizens of France voted for a group of electors who in turn choose the assembly. Only men above 25 years of age who paid taxes were entitled to vote, जिसको हम एक्टिव सिटीजन यहाँ पर कहते हैं। The constitution began with a declaration of the rights of men and citizen, कि जो वहाँ के पुरुष थे और जो नागरिक थे, है ना, उनके अधिकारों के बारे में बात करी गई थी। लेकिन 1791 का जो कॉन्स्टिट्यूशन था उसमें फीमेल्स को लेकर यहाँ पर राइट्स की बात नहीं करी गई थी, है ना, और इसकी वजह से महिलाओं का भी बहुत सारा मूवमेंट आपको देखने को मिलेगा कि उनको भी इक्वालिटी और जो अलग अलग तरीके के राइट्स होते हैं वो यहाँ पर मिलने चाहिए। The constitution declare that it was the duty of the state to protect each citizen's natural right. मतलब कि स्टेट का मतलब क्या होता है कि जो भी वहां पर रूलिंग पार्टी है या फिर आप रूलिंग जो भी यहाँ पर रूलर्स आपको देखने को मिलेंगे, तो ये उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है किस बात के लिए कि भाई आप यहाँ पर क्या करिए कि जो सिटीजन्स के नेचुरल राइट्स हैं, है ना, उनको यहाँ पर प्रोटेक्ट करो। जैसे हमारे यहाँ पर किसके पास रिस्पॉन्सिबिलिटी है, हमारे फंडामेंटल राइट्स को प्रोटेक्ट करने की वो सुप्रीम कोर्ट के पास है। तो वहां पर ये बोला गया कि भाई जो भी यहाँ पर क्या होगा कि स्टेट होगा, है ना, स्टेट का मतलब जो भी रूलर्स हैं उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो नागरिकों के जो नेचुरल राइट्स हैं उनको यहाँ पर प्रोटेक्ट करें। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे जो 1791 के फ्रेंच कॉन्स्टिट्यूशन में आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे और वही पॉइंट जो है वो आपको यहाँ पर मेंशन करना था। चलिए क्वेश्चन नंबर 33 देखिए, बोला जा रहा है कि how did a directory rule in France explain, है ना। तो डायरेक्टरी जो है वो यहाँ पर किस तरीके से वो फ्रांस में रूल कर रही थी, है ना, ये चीज आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करनी है। अब उसके बाद यहाँ पर बोला जा रहा है कि the new constitution made provision for two elected legislative council, these then appointed a directory and executive made up of 2 5 members. ठीक है, तो यहाँ पर क्या हुआ कि जो नया कॉन्स्टिट्यूशन था उसने क्या किया कि दो इलेक्टेड जो लेजिस्लेटिव काउंसिल्स हैं, है ना, वो यहाँ पर बनेगी और इनके बाद यहाँ पर क्या होगा कि एक डायरेक्टरी जो है वो बनेगा। मतलब सिंपल सी बात यह है कि नए कॉन्स्टिट्यूशन में ये प्रोविजन बताए गए कि भाई आप ये कह सकते हैं कि दो इलेक्टेड लेजिस्लेटिव काउंसिल यहाँ पर बनेगी और इन लेजिस्लेटिव काउंसिल्स की मदद से एक डायरेक्टरी जो है वो अपॉइंट की जाएगी, जो यहाँ पर क्या होगा, मतलब कि एक एग्जीक्यूटिव होगा। एग्जीक्यूटिव का मतलब यहाँ पर क्या हुआ कि जो चीज़ों को इंप्लीमेंट करेगा, है ना, और इसमें टोटल आपको 5 मेंबर्स जो है वो देखने को मिलेंगे। This was meant as a safeguard against the concentration of political power in a one man executive as under the Jacobins. ठीक है, जैकोबियंस के दौरान यहाँ पर क्या हुआ था कि सारा का सारा जो पावर है वो किसी एक इंसान के अंदर आपको देखने को मिलेगा। लेकिन यहाँ पर क्या है कि डायरेक्टरी के फॉर्मेशन का जो पर्पस था वो ये था कि जो एग्जीक्यूटिव पावर्स होती हैं वो किसी एक इंसान के अंतर्गत जो है वो कंसंट्रेटेड ना हो, और इसी वजह से आप ये कह सकते हैं कि जो डायरेक्टरी थी जो कि एग्जीक्यूटिव ब्रांच आपको देखने को मिलेगी, इसमें टोटल 5 मेंबर्स देखने को मिल रहे हैं और ये 5 मेंबर्स क्या करेंगे कि अपने हिसाब से जो है वो चीज़ों को डिसाइड करेंगे। तो यहाँ पर क्या होगा कि किसी एक ही इंसान के अंदर जो है वो पूरी की पूरी पावर का कंसंट्रेशन जो है वो देखने को नहीं मिलेगा। This political instability of the directory paved the way for the rise of military dictator Napoleon Bonaparte. और इसकी वजह से क्या होता था कि भाई यहाँ पर कोई चीज़ जो है वो फाइनल भी नहीं हो पाती थी, है ना, क्योंकि यहाँ पर क्या है कि सब लोगों का अपना अपना अलग अलग ओपिनियन होता था और इसी वजह से जो डायरेक्टरी है वो यहाँ पर क्या है कि पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी होती थी, कुछ लोग सपोर्ट करते थे किसी चीज़ को, कुछ लोग नहीं कर पाते थे, और इसी वजह से चीज़ें जो हैं वो यहाँ पर क्या है कि बैलेंस तरीके से आगे नहीं बढ़ पा रही थी। और जब यहाँ पर क्या है कि इंस्टेबिलिटी आपको देखने को मिलेगी किसकी, एग्जीक्यूटिव ब्रांच की, जिसके पास रिस्पॉन्सिबिलिटी है चीज़ों को एग्जीक्यूट करने का, तो अगर वही चीज़ आपको देखने को नहीं मिलेगा तो आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि प्रॉब्लम यहाँ पर होगी। और इसी वजह से यहाँ पर क्या हुआ कि नेपोलियन बोनापार्ट जो है, ठीक है, उसका राइज आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। Through all these changes in the form of government, the ideas of freedom, of equality before the law of the land and of fraternity remained inspiring ideals that motivated political movement in France and the rest of Europe during the following century. मतलब इसी की वजह से आप वही जो इक्वलिटी है, लिबर्टी है, फ्रेटर्निटी है, यही सब चीज़ें यहाँ पर इंस्पायर करती रहीं और इसी की वजह से जो है वो फ्रांस में अगले कई सालों तक जो है, मतलब जो सेंचुरी है उसमें यहाँ पर आपको अलग अलग तरीके के मूवमेंट्स यहाँ पर देखने को मिलते रहे, ठीक है। तो याद रखिएगा डायरेक्टरी जो यहाँ पर रूल था वो अनस्टेबल यहाँ पर रूल था, है ना। क्यों रूल था भाई? क्योंकि 5 लोग थे और उनमें कोई जो आप ये कह सकते थे कि जो कंसेंसस यहाँ पर बनने चाहिए वो बन नहीं पा रहे थे और इसकी वजह से ओवरऑल यहाँ पर प्रॉब्लम देखने को मिल रही थी। चलिए क्वेश्चन नंबर 34 देखो दिया है कि what was the subsistence crisis, mention two factor responsible for this crisis. Very important question है ना कि जो सबसिस्टेंस यहाँ पर क्राइसिस थी वो यहाँ पर क्या थी और इसके दो इंपॉर्टेंट फैक्टर्स जो हैं वो आपको बताने हैं जो इस क्राइसिस के लिए यहाँ पर रिस्पॉन्सिबल देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि subsistence crisis is an extreme situation where the basic means of livelihood are endangered, है ना। आप ये कह सकते हैं कि सबसिस्टेंस जो क्राइसिस है इसका मतलब ये होता है कि ये एक वो एक्सट्रीम सिचुएशन होती है जहां पर जीवन यापन करने के लिए जो बेसिक मीन्स की आवश्यकता होती है वो भी इंडेंजर्ड है, है ना। मतलब मैं अपना जीवन अगर यहाँ पर बढ़ाना चाहता हूँ, अच्छी तरीके से आगे बढ़ाना चाहता हूँ, तो कुछ चीज़ों की मुझे ज़रूरत होगी, है ना। लेकिन अगर वो चीज़ें मुझे नहीं मिल पा रही हैं, वो इंडेंजर्ड है, तो ऐसी क्राइसिस को हम क्या बोलते हैं, सबसिस्टेंस जो क्राइसिस है वो यहाँ पर कहा जाता है। अब जो दो फैक्टर रिस्पॉन्सिबल हैं वो कौन कौन से हैं? पॉपुलेशन अगर आप देखोगे फ्रांस की वो यहाँ पर 23 मिलियन थी 1715 में और 28 मिलियन हो गई 1789 में, 1 मिलियन में 10 लाख होते हैं। This led to a rapid increase in the demand for food grains, है ना। और इसकी वजह से क्या हुआ कि ओवरऑल जब पॉपुलेशन यहाँ पर बढ़ रही है तो फूड ग्रेन्स की जो डिमांड है वो भी यहाँ पर बढ़ेगी। Production of grains could not keep pace with the demand, है ना। लेकिन प्रोडक्शन जो हो रहा था वो डिमांड को फुलफिल नहीं कर पा रहा था, क्योंकि प्रोडक्शन के लिए अलग से कुछ करना तो पड़ेगा तभी तो यहाँ पर जो है वो प्रोडक्शन बढ़ पाएगा। लेकिन प्रोडक्शन की भी एक लिमिट होगी, बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन आप इंक्रीज नहीं कर सकते। So the prices of bread which was the staple diet of the majority rose rapidly, है ना। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है कि पॉपुलेशन बढ़ गई, डिमांड यहाँ पर उनकी जो है वो फुलफिल नहीं हो पा रही है, और डिमांड अगर फुलफिल नहीं होगी तो जो चीज़ें यहाँ पर अवेलेबल हैं उनका प्राइस अगर आप देखोगे तो वो इंक्रीज होता हुआ दिखाई देगा। तो एक ये रीज़न था जिसकी वजह से जो खाने पीने की चीज़ें थी वो आपको यहाँ पर महंगी होती हुई देखने को मिलती। तो एक तो ये रीज़न हो गया। दूसरी बात अगर आप देखेंगे, most workers were employed as labourers in the workshop whose owner fix their wages, है ना। ज़्यादातर लोग वहां पर क्या काम करते थे, एज अ लेबर यहाँ पर काम करते थे। अभी लेबर यहाँ पर काम कर रहा है तो अगर मान लीजिए कि उसने, एक एग्जाम्पल मैं दे रहा हूँ कि जैसे 2015 में किसी ने यहाँ पर काम करना स्टार्ट किया था, है ना, तो उस टाइम पीरियड पर क्या हुआ, एक एग्जाम्पल मैं आपको सिर्फ समझाने के लिए बता रहा हूँ, ठीक है। तो 2015 में यहाँ पर क्या हुआ कि उसने बोल दिया कि भाई मैं तुमको एक दिन का जो है वो 400 रुपये यहाँ पर दूंगा, ठीक है। अब 2015 के बाद अगर मान लीजिए कि यहाँ पर 2025 आ गया, है ना, अब 2025 में भी जो है वो यहाँ पर 400 रुपये दे रहे हो तो यहाँ पर कोई नुकसान तो नहीं हो रहा है। लेकिन यहाँ पर क्या है कि जब आपके वेजेस यहाँ पर फिक्स हो जाते हैं ना, तो फिर क्या है कि चीज़ें जो हैं वो आपके लिए काफ़ी डिफिकल्ट हो जाती हैं। बात समझ में आ रही है? पहले 400 रुपये था 2015 में, 2025 में भी 400 रुपये यहाँ पर मिल रहा है, तो फिर आपके खर्चे जो हैं वो यहाँ पर नहीं होंगे। तो क्या हुआ कि जो लेबरर्स थे वर्कशॉप में जो काम करते थे उनके वेजेस यहाँ पर फिक्स कर दिए गए, but wages did not keep pace with the rise in price. लेकिन अब यहाँ पर एक चीज़ ये भी देखोगे कि चीज़ों का प्राइस बढ़ रहा था, और प्राइस अगर यहाँ पर बढ़ रहा है तो जो वेजेस अगर आपको बढ़ते हुए नहीं दिखाई देंगे तो प्रॉब्लम एक क्रिएट होगी यहाँ पर। So the gap between the poor and the rich widened, और इसी वजह से क्या हुआ कि गरीब और जो यहाँ पर अमीर व्यक्ति है उनके बीच में जो गैप आपको देखने को मिल रहा था वो लगातार यहाँ पर वाइड होता हुआ चला गया। और इसी की वजह से एक ये भी एक इंपॉर्टेंट रीजन है किसका, ये जो सबसिस्टेंस आपको क्राइसिस देखने को मिल रही है इसका एक इंपॉर्टेंट फैक्टर आपको देखने को मिलता है। ठीक है, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपको ध्यान रखना है। फिर उसके बाद बोला जा रहा है कि things became worse whenever drought और हेल रिड्यूस the harvest, है ना, जब भी कभी सूखा पड़ जाता था, है ना, या फिर हेल वाली सिचुएशन यहाँ पर क्रिएट होती थी। This led to a subsistence crisis, something that occurred frequently in France during the old regime, है ना। ओल्ड रिजीम मतलब जो ये 1789 के पहले का टाइम पीरियड था, वहां पर इस तरीके की चीजें जो हैं वो लगातार हो रही थी और जिसकी वजह से काफी ज्यादा प्रॉब्लम देखने को मिल रही थी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए 35, क्वेश्चन नंबर 35 देखो यहां पर दिया है कि what is the significance of the tennis court oath in the French Revolution, है ना। जो टेनिस कोर्ट ओथ यहां पर हुई थी तो उसकी यहां पर क्या सिग्निफिकेंस है, ठीक है, फ्रेंच रिवॉल्यूशन में, वो आपको बताना है। सो बोला जा रहा है कि the representative of the third estate view themselves a spokesman for the whole French nation, है ना। थर्ड स्टेट में ज्यादातर लोग आपको इन्वॉल्व देखने को मिलेंगे। क्लर्जी और जो नोबल्स थे वो यहाँ पर आपको फर्स्ट स्टेट और सेकंड स्टेट में रिस्पेक्टिवली यहाँ पर देखने को मिलते थे। लेकिन फ्रांस की जो ज्यादातर जनता थी, है ना, वो कहाँ पर थी, वो थर्ड स्टेट में थी। बहुत सारे अलग अलग तरीके के लोग यहाँ पर आपको उसका पार्ट देखने को मिलेंगे। तो थर्ड स्टेट जो है वो अपने आप को क्या समझता था कि भाई पूरे फ्रेंच नेशन का, क्योंकि थर्ड स्टेट में ज्यादा पॉपुलेशन है, तो वो अपने आप को एक स्पोकमैन यहाँ पर समझता था। मतलब आप ये कह सकते हैं कि एक रिप्रेजेंटेटिव जो है वो अपने आप को समझता था। 20 जून 1789 को, ठीक है, they assembled in a hall of an indoor tennis court in the grounds of Versailles, ठीक है, मतलब आप ये कह सकते हैं, ठीक है, इसको यहाँ पर दे कर लीजिए, ठीक है, ये दे होगा। So they assembled in the hall of an indoor tennis court, ठीक है, मतलब यहाँ पर ये एन कर लो, ठीक है, ये थोड़ा सा यहाँ पर इंग्लिश में थोड़ा गड़बड़ हुई है, इसको यहाँ पर दे कर लीजिए, इसको एन कर लीजिए। एक इंडोर टेनिस कोर्ट था जो कि यहाँ पर कहाँ देखने को मिलेगा, वर्सेल्स में जो है, ये यहाँ पर क्या है कि एक टेनिस कोर्ट था, ठीक है। They declared themselves a national assembly and swore not to disperse till they had drafted a constitution, ठीक है, for France that would limit the powers of monarch, है ना। बेसिकली यहाँ पर क्या है कि आप सभी को पता है कि वो मीटिंग चल रही थी, मीटिंग में इनकी बात यहाँ पर नहीं मानी गई, है ना। थर्ड स्टेट बोल रहा था कि भाई ऐसा नहीं होना चाहिए कि एक स्टेट का केवल एक ही वोट हो, है ना, हमारे जितने लोग हैं उसके हिसाब से वोटिंग यहाँ पर होनी चाहिए। तो ये लोग बाहर निकल आए। बाहर निकलने के बाद इन्होंने क्या किया कि ये जो इंडोर टेनिस कोर्ट था यहाँ पर ये लोग इकट्ठा हो गए, और इकट्ठा होने के बाद यहाँ पर क्या हुआ कि इन लोगों ने शपथ खाई कि भाई जब तक हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, फ्रांस का एक कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बना देते। और उसका रीज़न क्या होगा, रीज़न यही था कि भाई हम जो मोनार्क है, है ना, जो राजा है उसकी पावर को लिमिट करना चाहते हैं। तो जब तक उसके लिए हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, एक कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बना लेंगे, तब तक यहाँ पर क्या होगा कि हम जो है वो डिस्पर्स नहीं होंगे, मतलब कि ये जो टेनिस कोर्ट है इसको छोड़कर नहीं जाएंगे। The National Assembly completed the draft of the constitution in 1791, as a result of which France finally became a republic in 1792। और इसके बाद 1791 में इन्होंने जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन यहाँ पर बना लिया और फ्रांस जो है वो 1792 में जो है वो एक रिपब्लिक बन गया। रिपब्लिक का मतलब ये होता है कि जो स्टेट का हेड होगा, किसी कंट्री का हेड होगा, वो इलेक्टेड होगा, हेरिडेटरी जो है वो आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो इसी वजह से जो टेनिस कोर्ट ओथ होती है उसकी यहाँ पर बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंस है, क्योंकि यहाँ पर लोगों ने जो है वो ये शपथ ली थी कि हम यहाँ पर क्या करेंगे कि हम तब तक यहाँ से डिस्पर्स नहीं होंगे, मतलब यहाँ से जाएंगे नहीं जब तक हम फ्रांस का कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बना लेते। और इसका पर्पस यहाँ पर यह था कि जो मोनार्क था, राजा था, उसकी पावर को हमें यहाँ पर कंट्रोल करना था। ठीक है, तो ये था यहाँ पर टेनिस कोर्ट ओथ। चलिए क्वेश्चन नंबर 36 देखिए। What were the causes of the empty treasury of France under Louis XVI? Very very important question है ना, मतलब इसमें भी आपसे जो है ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो डायरेक्टली आपसे पेपर में पूछा जा सकता है कि जब फ्रांस के राजा थे, है ना, बॉर्बन डायनेस्टी के लुई 16, तो उनके पास क्या था, एम्प्टी ट्रेजरी। एम्प्टी ट्रेजरी का मतलब जो उनका खजाना था ना वो पूरा खाली हो गया था। तो उसके क्या कारण थे आपको ये बताना है। तो सबसे पहली बात यहाँ पर ये कह सकते हैं कि जो पहला रीजन था वो यहाँ पर ये था कि फ्रांस जो है वो आपस में अलग अलग जगह पे लड़ाई लड़ रहा था, है ना। जैसे अगर आप अमेरिकन रिवॉल्यूशन भी देखोगे तो ब्रिटिशर्स को हराने के लिए जो है वो अमेरिका का सपोर्ट कर रहा था। तो काफ़ी सारी जो प्रॉब्लम्स थी वो यहाँ पर क्रिएट हो रही थी। तो अगर आप देखोगे तो यहाँ पर क्या हुआ कि जो लड़ाइयाँ यहाँ पर हो रही थी तो उसमें भी फाइनेंशियल रिसोर्सेज यहाँ पर लगते हैं, है ना। लड़ाइयाँ जो हैं वो ऐसी थोड़ा ना हो जाती हैं, उसमें भी अलग अलग चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, आपके खर्च होंगे। तो बहुत सारी लड़ाइयाँ हो रही थी और इसकी वजह से फ्रांस का बहुत सारा जो पैसा है वो यहाँ पर खर्च हो रहा था। Added to this was the cost of maintaining an extravagant court at the immense palace of Versailles. ठीक है, दूसरी पॉइंट यहाँ पर यह है कि जो यहाँ पर क्या होता था कि जो ये पैलेस था वर्सेल्स का, जो पैलेस आपको देखने को मिलेगा, है ना, वो इतना भव्य था कि उसको मेंटेन करने में ही बहुत ज़्यादा पैसा यहाँ पर लग जाता था, है ना। तो ये पैलेस ऑफ वर्सेल्स को मेंटेन करने में जो है वो खर्चा यहाँ पर लग रहा है। फिर उसके बाद आप ये कह सकते हैं कि under Louis XVI France held the 13 colonies to gain their independence from the common enemy Britain, है ना। फिर उसके बाद the war added to a billion lives to a debt that had already risen to more than 2 billion life. मतलब आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो है वो यहाँ पर ये है कि इसमें यहाँ पर ना लाइफ की जगह पर लीवर्स कर लेना, ठीक है।
तो यहाँ पर क्या होगा, ये LIVERS, ठीक है, तो लीवर्स आपको देखने को मिलेगा। बेसिकली करेंसी की बात हो रही है। तो यहाँ पर क्या हुआ कि इनका कॉमन एनिमी किसकी बात हो रही है, एक तो यूएसए की बात हो रही है और दूसरा जो है वो यहाँ पर किसकी बात कर रहे हैं, ये अपनी फ्रांस की बात कर रहे हैं। इनका जो कॉमन एनिमी था वो ब्रिटेन था। तो यहाँ पर क्या हुआ कि आप ये कह सकते हैं कि ब्रिटेन से, है ना, जो इनकी 13 कॉलोनीज थी उनको यहाँ पर क्या है कि वो इंडिपेंडेंट यहाँ पर करवाना चाहते थे। तो इसके लिए यहाँ पर क्या हुआ कि बहुत ज़्यादा डेट वगैरह भी क्रिएट हो गया। Lenders who gave the state credit now begin to charge 10% interest on the loan. और फिर उन्होंने क्या किया कि जहां से भी फ्रांस ने लोन लिया था, है ना, जहां से भी लोन लिया उन्होंने, तो उन्होंने ये भी डिसाइड कर दिया कि हम क्या करेंगे कि आप 10% जो है वो इंटरेस्ट मिलेंगे। तो यहाँ पर क्या है कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर billion livres to a debt that had already risen to more than 2 billion livres, ठीक है, मतलब ये टोटल आपको मैं यहाँ पर क्या है कि लीवर्स लिखा हुआ है। तो उस टाइम पीरियड पर ये करेंसी जो है वो यहाँ पर यूज होती थी, ठीक है। तो अगर आप देखोगे तो डेट की सिचुएशन जो है वो बहुत ज़्यादा सीवियर हो गई और जिसने भी इनको यहाँ पर पैसे प्रोवाइड किए थे उन्होंने यहाँ पर ये बोल दिया कि भाई अब हम यहाँ पर क्या करेंगे कि 10% जो है वो इंटरेस्ट यहाँ पर आपसे चार्ज करेंगे। To meet its regular expenses, ठीक है, और भी कई सारे चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी, जैसे इनके कई सारे रेगुलर एक्सपेंसेस होते थे, है ना, जैसे आर्मी को मेंटेन करना, है ना, फिर उसके बाद कोर्ट को मेंटेन करना, फिर उसके बाद रनिंग गवर्नमेंट ऑफिसेस और यूनिवर्सिटीज़, जो गवर्नमेंट ऑफिसेस होते थे या फिर जो यूनिवर्सिटीज़ होती थी, है ना, उनको यहाँ पर क्या करना, उनको मेंटेन करना। और उसी वजह से यहाँ पर क्या हुआ कि स्टेट को ये भी करना पड़ा कि उन्होंने जो टोटल यहाँ पर टैक्स था, है ना, उस चीज़ को भी यहाँ पर क्या कर दिया, वो इंक्रीज यहाँ पर कर दिया। और इसी वजह से यहाँ पर क्या हुआ कि जब लुई 16 यहाँ पर गद्दी पर बैठे तो उनके पास क्या है कि ट्रेजरी जो है वो यहाँ पर बहुत एम्प्टी थी। तो काफ़ी सारे रीजन मैंने आपको बता दिए हैं, है ना। फिर ये 13 कॉलोनीज वाला भी एक पॉइंट आप लिख सकते हो। फिर यहाँ पर क्या है कि जो लेंडर्स हैं उन्होंने इंटरेस्ट चार्ज करना यहाँ पर स्टार्ट कर दिया। फिर यहाँ पर क्या है कि जो उनके रेगुलर एक्सपेंसेस होते थे उनको मेंटेन करने में भी यहाँ पर जो है वो पैसे खर्च होते थे। तो ये सब चीज़ें यहाँ पर आप लिख सकते हैं अपने आंसर में। तो I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा कि लुई 16 जब यहाँ पर राजा बने तो एम्प्टी ट्रेजरी आपको क्यों देखने को मिली। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये जब मैंने आपको थ्योरी भी पढ़ाया था तब भी मैंने आपसे बोला था कि ये क्वेश्चन आपसे डायरेक्टली यहाँ पर पूछा जा सकता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। चलिए क्वेश्चन नंबर 37 देखिए, बोला जा रहा है कि write the importance of Napoleon Bonaparte in the history of France and the world, है ना। मतलब कि नेपोलियन बोनापार्ट जो है उनकी इंपॉर्टेंस यहाँ पर क्या है, है ना, history में फ्रांस की और दुनिया में, तो ये आपको बताना है। So Napoleon saw himself as a moderniser of Europe, है ना, मतलब कि यूरोप को मॉडर्नाइज करने वाला जो है वो यहाँ पर कौन था, वो नेपोलियन आपको देखने को मिलेगा।
और उसके बाद यहाँ पर आप ये कह सकते हैं कि इसने कई सारे लॉज वगैरह जो हैं वो इंट्रोड्यूस किए थे, है ना, जैसे protection of private property properly and uniform system of weights and measure, ठीक है, मतलब कि ये काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, याद रखिएगा। तो इसने यहाँ पर क्या किया, पहली बात मॉडर्नाइजर ऑफ यूरोप जो है वो नेपोलियन बोनापार्ट को कहा जाता है। दूसरी बात यहाँ पर क्या है कि प्राइवेट प्रॉपर्टी के प्रोटेक्शन के लिए जो अलग अलग तरीके के लॉज होते हैं वो इंट्रोड्यूस किए गए। System of weight and measure जो है वो यहाँ पर किया गया था, है ना। और ये बात आपसे डायरेक्टली पूछा जा सकता है कि जो सिस्टम ऑफ वेट और मेजर है provided by the decimal system, है ना, जैसे 22.35, है ना, ऐसे लिख दिया। तो ये डेसिमल सिस्टम वाला जो यहाँ पर वेट सिस्टम है ये किसने इंट्रोड्यूस किया था, नेपोलियन बोनापार्ट ने किया था। He carried out the revolutionary ideas of liberty and modern laws to other parts of Europe, है ना, मतलब कि जो लिबर्टी वगैरह वाली बात है इसको यहाँ पर क्या किया, मॉडर्न लॉज के तहत यूरोप के दूसरे पार्ट तक पहुंचाया, which he conquered. They had a great impact on people. He was a great general too, है ना, मतलब मिलिट्री जनरल भी था वो बहुत अच्छा, और लोगों के वेलफेयर के लिए भी उसने काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं वो यहाँ पर इंट्रोड्यूस करी थी। और इसी वजह से क्या है कि मतलब फ्रांस की history में और वर्ल्ड history में जो है वो नेपोलियन का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल आपको देखने को मिलता है। चले क्वेश्चन नंबर 38 देखिए, which laws were introduced by the revolutionary government to improve the condition of women in France, ठीक है, मतलब कि जो रिवॉल्यूशनरी गवर्नमेंट थी, ठीक है, उसने यहाँ पर जो महिलाओं की स्थिति थी फ्रांस में उसको इंप्रूव करने के लिए कौन से लॉज जो हैं वो यहाँ पर इंट्रोड्यूस किए थे, है ना, ये आपसे पूछा जा रहा है। So in the early years the revolutionary government did introduce law that help to improve the life of women. Together with the creation of state school, schooling was made compulsory for all girls, ठीक है, मतलब कि यहाँ पर सरकारी स्कूल जो है वो यहाँ पर बनाए गए, है ना, और उसके साथ यहाँ पर बोल दिया गया कि जो लड़कियाँ हैं, ठीक है, उनकी यहाँ पर एजुकेशन जो है, स्कूलिंग जो है वो कंपलसरी होगी। फिर उसके बाद their fathers could no longer force them into marriage against their will, है ना, मतलब कि उनके जो पिताजी हैं लड़कियों के, वो लड़कियों से ज़बरदस्ती नहीं कर सकते, फोर्स नहीं कर सकते कि भाई तुमको यहाँ पर शादी करनी है। Marriage was made into a conduct entered freely and registered under civil law, ठीक है, और इसके बाद यहाँ पर क्या हुआ कि भाई जो मैरिज था, है ना, उसको एक कॉन्ट्रैक्ट की तरह यहाँ पर बनाया गया, ठीक है, और उसको यहाँ पर ये बोला गया कि सिविल लॉ के तहत जो है वो शादियाँ जो है वो यहाँ पर क्या होगी, रजिस्टर होंगी, है ना। जैसे आज के टाइम पीरियड पर भी अगर आप देखोगे तो शादी का एक मैरिज जो रजिस्ट्रेशन है वो यहाँ पर होता है, एक मैरिज सर्टिफिकेट भी आपको देखने को मिलेगा। Divorce was made legal and could be applied for by both man and women, है ना, दोनों लोग यहाँ पर क्या है कि डाइवोर्स वगैरह जो है, ठीक है, वो यहाँ पर ले सकते हैं, उनको भी लीगल यहाँ पर किया गया। Women could not train for jobs, could become artist for और रन स्मॉल बिजनेसेस, ठीक है, और उनको ट्रेनिंग वगैरह भी दी जाएगी महिलाओं को, और जो छोटे छोटे जॉब्स होते हैं, आर्टिस्ट वगैरह वाले होते हैं या स्मॉल बिजनेस वगैरह होते हैं, वो सब भी यहाँ पर रन किए जा सकते हैं। तो सिंपल सी बात अगर आप देखोगे तो यहाँ पर क्या है कि उनकी एजुकेशन से रिलेटेड यहाँ पर बदलाव किए गए, मैरिज से रिलेटेड, डाइवोर्स से रिलेटेड बदलाव किए गए, ट्रेनिंग के बारे में यहाँ पर बात की गई और स्मॉल बिजनेस वगैरह भी रन यहाँ पर किए जा सकते हैं। इस तरीके की जो चीज़ें हैं, है ना, वो यहाँ पर क्या है कि कंडीशंस को इम्प्रूव करने के लिए फ्रांस में जो है अलग अलग तरीके के चेंजेस यहाँ पर किए गए थे।
क्वेश्चन नंबर 39 देखिए दिया हुआ है कि what landmark decision were taken by the National Assembly led by the third estate on 4 August 1789। 4 अगस्त 1789 को नेशनल असेंबली, ठीक है, जो कि थर्ड स्टेट के द्वारा यहाँ पर लीड की जा रही थी, उनके द्वारा कौन सा लैंडमार्क जो डिसीजन था वो यहाँ पर लिया गया था, है ना। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है। किसी भी क्वेश्चन में अगर कोई डाउट आता है आपके मन में तो कमेंट सेक्शन आप सबके लिए ओपन है, ठीक है, आप उसमें अपने जो क्वेश्चन है वो यहाँ पर ज़रूर पूछिएगा, तो मैं पर्सनली उनको देख लूँगा, जो भी डाउट होंगे वहीं पर मैं आपका क्लियर कर दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि थर्ड स्टेट ने जो यहाँ पर ये नेशनल असेंबली को लीड किया था, तो 4 अगस्त 1789 को कौन सा लैंडमार्क डिसीजन इनके द्वारा लिया गया था ये आपको बताना है। तो बोला जा रहा है कि Louis XVI finally accorded recognition to the National Assembly and accepted the principle that his power would be checked by an constitution, है ना। मतलब पहले क्या हो रहा था कि लुइस 16 जो थे वो नेशनल असेंबली को मान ही नहीं रहे थे, है ना। बाद में क्या हुआ कि नेशनल असेंबली ने जब यहाँ पर प्रेशर क्रिएट किया तो लुइस 16 ने फाइनली जो है उसको रिकॉग्नाइज किया, है ना, कि ठीक है भाई हम नेशनल असेंबली को मानते हैं। और उन्होंने इस बात को भी एक्सेप्टेंस अपनी यहाँ पर दिखाई कि भाई जो भी कॉन्स्टिट्यूशन है उसके तहत जो मेरी पावर्स हैं उनको यहाँ पर चेक किया जाएगा। 4 अगस्त 1789 को the assembly pass the decree abolishing the feudal system of obligations and taxes, ठीक है। तो 4 अगस्त 1789 को जो है वो जो फ्यूडल सिस्टम था, है ना, वो यहाँ पर समाप्त किया गया। मतलब कि जो भी ऑब्लिगेशंस होती हैं, जो टैक्सेस वगैरह हैं, वो सब खत्म किए गए। Members of the clergy too were forced to give up their privileges, और जो क्लर्जी था, है ना, जो फर्स्ट स्टेट वाले लोग थे, उनको भी यहाँ पर ये फोर्स किया गया कि आपके पास जो प्रिविलेजेस हैं उनको आप समाप्त करो। तिथिस वर एबॉलिश, जो चर्च को यहाँ पर पीजेंट्स अपना जो देते थे टैक्स वगैरह, है ना, उसको एबॉलिश किया गया। And lands owned by the church were confiscated, है ना। मतलब आप ये कह सकते हैं कि जो पूरी की पूरी प्रॉपर्टी थी, लैंड वगैरह थे, है ना, उनको जो कंट्रोल चर्च के पास था उनको भी यहाँ पर क्या किया गया, जो है वो फिर से रीडिस्ट्रीब्यूट यहाँ पर किया गया। As a result the government acquired asset worth at least 2 billion livres, ठीक है। तो यहाँ पर आप ये कह सकते हैं, ठीक है, ये लीवर्स है भाई, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि करीब 2 बिलियन का जो लीवर का यहाँ पर इनके पास वर्थ था वो सरकार को यहाँ पर मिला, है ना, क्योंकि चर्च के पास सब चीज़ें यहाँ पर कंट्रोल थी। तो अब चर्च से निकलकर जो है आप ये कह सकते हैं कि बाकी लोगों के पास यहाँ पर आ गई, मतलब सरकार का कंट्रोल जो है वो देखने को मिला। तो ये किसके द्वारा किया गया, थर्ड स्टेट के द्वारा 4 अगस्त 1789 को ये लैंडमार्क डिसीजन जो है वो यहाँ पर लिए गए थे। चलिए, तो ये हो गए हमारे शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस, ठीक है। तो दो तरीके के क्वेश्चन मैंने आपके साथ डिस्कस कर लिए, एक वेरी शॉर्ट आंसर हो गया आपका कंप्लीट और एक शॉर्ट आंसर टाइप जो है वो यहाँ पर कंप्लीट हो गया, ठीक है। अब हमारा अगला जो पार्ट है वो है यहाँ पर लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस का, ठीक है। तो कुछ क्वेश्चंस हम लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस वाले भी यहाँ पर देख लेते हैं।
सो बोला जा रहा है पहला क्वेश्चन ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जैकोबियंस कौन थे, who were Jacobians and what was their contribution to the French Revolution, है ना। जैकोबियंस कौन है ये आपको बताना है और उसके बाद यहाँ पर उनका फ्रेंच रिवॉल्यूशन में क्या कॉन्ट्रीब्यूशन है ये चीज़ आपके साथ डिस्कस करना है। So political clubs had become a rallying point for people who wanted to discuss government policies and plan their own forms of action, ठीक है। तो मतलब अलग अलग तरीके के जो क्लब्स हैं वो यहाँ पर बनने लग गए थे और उनका पर्पस यहाँ पर ये था कि सरकार जो भी यहाँ पर अलग अलग तरीके की पॉलिसीज़ लेकर आ रही है, है ना, जो भी अलग अलग तरीके के एक्शंस यहाँ पर लेकर आ रहे हैं, तो उनको हम यहाँ पर किस तरीके से डिस्कस करेंगे, है ना, और हमारा फॉर्म ऑफ एक्शन जो है वो यहाँ पर क्या होगा। तो इनको डिस्कस करने के लिए अलग अलग तरीके के जो पॉलिटिकल क्लब्स हैं उनका फॉर्मेशन यहाँ पर स्टार्ट हो गया था। The most successful of these club was that of Jacobians, ठीक है। तो याद रखिएगा जितने भी पॉलिटिकल क्लब्स यहाँ पर बने थे उनमें से जो सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल क्लब था वो जैकोबियंस का था। They got their name from the former convent of Saint Jacob in Paris, मतलब सेंट जैकब एक कॉन्वेंट था, वहीं पर ये बना था, वहीं पर ये लोग मीटिंग करते थे, तो वहीं पर इसी से इसका नाम पड़ गया। They belong to the less prosperous section of the society, मतलब कि इसमें ज़्यादातर लोग जो थे वो आपको थर्ड स्टेट वाले देखने को मिलेंगे, है ना, मतलब कि जो लेस प्रॉस्पेरस थोड़े से लोग थे वो यहाँ पर आपको देखने को मिलते थे। They include जैसे स्मॉल शॉपकीपर हो गए, आर्टिशियंस हो गए, है ना, जैसे shoe maker, pastry cooks, watch makers, printers as well as servant and daily wage earners. Their leader was, ठीक है, मैक्सिमिलियन रॉबस्पियरे, इनका जो लीडर था वो रॉबस्पियरे था, ठीक है, जिसके रीन को हम रीन ऑफ टेरर के नाम से भी यहाँ पर जानते हैं, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आप ये कह सकते हैं कि जैकोबियंस के बारे में इंफॉर्मेशन हो गई। A large group among the Jacobians decided to wear long striped trouser like those worn by the dock workers, ठीक है, तो इनका एक अलग तरीके का पहनावा यहाँ पर हुआ करता था। This was to set themselves apart from the fashionable section of society, especially the nobles who wore knee breeches, ठीक है। तो ये लोग क्या करते थे कि मतलब इनके जो कपड़े होते थे ना वो बिल्कुल पैर तक होते थे, मतलब जो आपके पंजे हैं ना वहां तक आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन जो नोबल्स वगैरह होते थे ना वो नी ब्रीचेस पहनते थे, हाफ यहाँ पर पहनते थे और उनके फिर बड़े से जूते आपको देखने को मिलते थे। It was way of proclaiming the end of the power wielded by the wearers of knee breeches. और इसका बेसिक मतलब यहाँ पर यह था कि जो ये जैकोबियन क्लब्स के लोग यहाँ पर होते थे, है ना, ये स्ट्रिप्ड यहाँ पर जो पैंट्स वगैरह होती थी, शर्ट वगैरह होती थी, इनको क्यों पहनते थे? क्योंकि ये चाहते थे कि जो नोबल्स वगैरह का अभी तक स्टाइल है ये चीज़ें यहाँ पर समाप्त हो गई हैं, ठीक है, अब इनका यहाँ पर कोई वर्चस्व नहीं है, अब ये चीज़ें यहाँ पर खत्म होने वाली हैं। These Jacobians came to be known as, ठीक है, sans culottes, literally meaning those without knee breeches. Sans culottes men wore in addition the red cap that symbolize liberty, है ना, और साथ ही साथ ये लोग क्या करते थे कि रेड कैप भी पहनते थे, है ना, जो क्या दर्शाता था, ये लिबर्टी दिखाता था। लेकिन यहाँ पर क्या है कि महिलाएं जो थी उनको यहाँ पर क्या है कि वो अलाउ नहीं था कि भाई वो रेड कैप्स यहाँ पर पहन पाएँ, है ना, क्योंकि इससे यहाँ पर आप ये कह सकते थे कि महिलाएं जो है वो किसके द्वारा कंट्रोल हो रही हैं, अभी भी वो उनके जो हस्बैंड्स हैं उनके द्वारा कंट्रोल यहाँ पर की जा रही हैं। और इसलिए यहाँ पर क्या है कि आप ये कह सकते हैं कि उनको यहाँ पर ये रेड कैप पहनने की जो परमिशन है वो दी नहीं गई थी।
In the summer of 1792 they planned an insurrection of many Parisians who were angered by the short supplies and high price of food. On August 10, they stormed the palace of the Tuileries, massacred the king, guard and imprisoned the king. Elections were now held. ठीक है, तो यहाँ पर क्या हुआ कि 1792 में जो ये चीज़ों के दाम वगैरह बढ़ रहे थे, उन्हीं सब चीज़ों से परेशान होकर इन्होंने जो अलग अलग तरीके के पैलेस वगैरह हैं वहाँ पर क्या किया कि अटैक कर दिया, जो किंग के यहाँ पर गार्ड्स थे उनको मार दिया, है ना, किंग को जो है वो यहाँ पर क्या है कि इम्प्रिजन कर दिया, जेल में भेज दिया और इलेक्शंस वगैरह भी यहाँ पर आपको होते हुए दिखाई दिए। The newly elected assembly was called the convention, और इसके बाद जो यहाँ पर एक नई असेंबली क्रिएट हुई उसको कन्वेंशन बोलते हैं। 21 सितंबर 1792 को it abolish the monarchy and declared France a republic. और इसी तरीके से एक क्वेश्चन यहाँ पर यह भी बन सकता है कि कौन सी तारीख को फ्रांस में मोनार्की को एबॉलिश किया गया था और वो एक रिपब्लिक बन गया था। तो 21 सितंबर 1792 को एबॉलिश होकर मोनार्की यहाँ पर क्या है कि रिपब्लिक बन गया। और उसके बाद यहाँ पर क्या है कि लुई 16 को जो है इन्होंने यहाँ पर कोर्ट ने डेथ जारी कर दिया, है ना, मतलब कि ये ट्रेजन था। And executed on 21 January 1793, the queen also met with the same fate. ठीक है, तो फिर उसके बाद यहाँ पर क्या है कि मतलब ट्रेजन मतलब देशद्रोह के चार्ज में जो है आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि उनको जेल यहाँ पर हो गई और बाद में उनको एग्जीक्यूट कर दिया, और फिर उसके बाद जो रानी थी उनके साथ भी इसी तरीके की कंडीशन यहाँ पर कर दी गई। तो ये पूरा का पूरा था, मतलब आप ये कह सकते हैं कि जो जैकोबियंस थे, है ना, उनका कॉन्ट्रीब्यूशन ये है कि भाई एक कंट्री जो मोनार्की थी, है ना, उसको ख़त्म करके उसको एक रिपब्लिक के रूप में किया इन्होंने। और जो यहाँ पर ये पहले से नोबल्स हैं, है ना, क्लर्जी हैं, इनका जो यहाँ पर वर्चस्व आपको देखने को मिल रहा था, डोमिनेंस देखने को मिल रहा था, उन सब चीज़ों के अगेंस्ट में यहाँ पर ये आपको देखने को मिले थे। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए 41। The revolutionary government took it upon themselves to pass laws that would translate the ideals of liberty and equality into everyday practice. Discuss this statement with the special emphasis on the abolition of censorship. ठीक है, तो यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, यहाँ पर एक चीज आपको बताई गई है कि the revolutionary government took it upon themselves to pass laws that would translate the ideals of liberty and equality into everyday practices. ठीक है, जो रिवॉल्यूशनरी गवर्नमेंट थी उसने खुद के ऊपर यहाँ पर लिया कि भाई हम यहाँ पर क्या करेंगे कि जो भी यहाँ पर लॉज वगैरह है वो पास करेंगे जो किसके ऊपर बेस्ड होंगे, लिबर्टी इक्वलिटी के ऊपर बेस्ड होंगे, है ना। तो आपको ये स्टेटमेंट यहाँ पर डिस्कस करना है और स्पेशल एम्फेसिस किसके ऊपर देना है, एबॉलिशन ऑफ सेंसरशिप जो है उसको ध्यान में रखते हुए आपको इस क्वेश्चन का आंसर यहाँ पर देना है। तो इसको देखिए बोला जा रहा है कि the year following 1789 in France of many such changes in the lives of men, women and children. ठीक है, लोगों की लाइफ में अलग अलग तरीके के परिवर्तन आपको 1789 के बाद देखने को मिले। The revolutionary government took it upon themselves to pass laws that would translate the ideals of liberty and equality into everyday practices. मतलब उन लॉज को यहाँ पर बनाया जाएगा, पास किया जाएगा जिससे लिबर्टी और इक्वलिटी जो है वो आपको इनहेंस होती हुई दिखाई दे। One important law that came into effect soon after the storming the Bastille in the summer of 1789 was the abolition of censorship. और इसी तरीके से अगर आप देखोगे तो किसकी बात हो रही है? लिबर्टी की बात हो रही है, इक्वलिटी की बात हो रही है कि इन चीज़ों को हमें अपहेल्ड करना है। तो इसी वजह से क्या हुआ था कि समर जो 1789 का था उसमें एक लॉ यहाँ पर पास हुआ कि सेंसरशिप को हम यहाँ पर एबॉलिश कर रहे हैं। पहले यहाँ पर क्या होता था कि earlier all written material and cultural activities, books, newspaper, plays could be published और performed only after they had been approved by the censors of the king, है ना। पहले कोई भी चीज़ अगर मार्केट में यहाँ पर आती थी, चाहे वो बुक्स हो, न्यूज़पेपर हो, तो पहले जो राजा के लोग होते थे वो उसको यहाँ पर क्या करते थे, चेक करते थे, है ना, उनके द्वारा अप्रूव किया जाता था, तभी वो चीज़ें जो है वो मार्केट में यहाँ पर आ पाती थी। अब जो है वो यहाँ पर आपको ऐसा कुछ देखने को नहीं मिलेगा। Now the declaration of rights of man and citizens declared freedom of speech and expression to be a natural right, है ना, मतलब कि लोगों को बोलना, अपने आप को एक्सप्रेस करना, ये क्या है, एक नेचुरल राइट है। They all described and discuss the events and changes taking place in France, ठीक है, सब लोग यहाँ पर डिस्कस करने लग गए, ठीक है, कि जब लोगों को यहाँ पर फ्रीडम मिल गई, है ना, चीज़ें एक्सप्रेस करने की राइट यहाँ पर मिल गए, तो लोग यहाँ पर फ्रांस में जो भी अलग अलग तरीके की एक्टिविटीज़ यहाँ पर हो रही थी उनको डिस्कस करने लग गए। Freedom of the press also mean that opposing views of events could be expressed. Each side sought to convince the others of its position throughout the medium of print. Plays, songs and festive procession attracted large number of people. तो अब यहाँ पर क्या है कि जैसे कोई भी टॉपिक यहाँ पर होता था उसके फॉर में कुछ लोग होते थे, कुछ लोग अगेंस्ट में यहाँ पर होते थे, तो दोनों अलग अलग तरीके की चीज़ें डिस्कस कर रहे हैं, अलग अलग तरीके की चीज़ें प्रिंट होकर निकल कर सामने आ रही हैं, तो लोग एक दूसरे के ओपिनियंस को यहाँ पर समझ पा रहे हैं। फिर उसके बाद अलग अलग तरीके के जो जुलूस वगैरह होते थे वो भी आपको देखने को मिले, है ना, जिससे लोग यहाँ पर अट्रैक्ट होते हुए देखने को मिलते रहे। So this was one way they could grasp and identify with ideas such as liberty और justice. This political philosopher wrote about at length in text. Newspaper, pamphlet, book and printed pictures flooded the town of France. और उसके बाद फिर ये गांव वगैरह में भी यहाँ पर पहुंचती हुई आपको दिखाई दी। तो जैसे आप ये कह सकते हैं कि freedom of speech and expression को इन्हेंस किसने किया, ये जो लॉ पास किया गया था जिसमें से ये जो सेंसरशिप यहाँ पर थी ये अबॉलिश करी गई, तो इससे जो अलग अलग तरीके की एक्टिविटीज़ फ्रांस में यहाँ पर चल रही थी, है ना, वो निकल कर सामने आई और लोगों ने उनके बारे में डिस्कस करना स्टार्ट किया, जिससे लोगों में यहाँ पर इस बात की अवेयरनेस हुई कि भाई किस तरीके से यहाँ पर फ्रांस में कौन कौन सी एक्टिविटीज़ जो हैं वो आपको चलती हुई दिखाई दे रही है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, एबॉलिशन ऑफ सेंसरशिप जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट था, जिसके बाद फ्रांस में अगर आप देखोगे तो मूवमेंट भी काफ़ी तेज यहाँ पर हो गया था। उसके बाद बोला जा रहा है कि did women have a revolution in 1789 and after it, है ना, क्या महिलाओं का रिवॉल्यूशन था क्या, ये आपसे पूछा जा रहा है। सो याद रखिएगा, most of the historian believe that from the very beginning women were active participant in the event related with the French Revolution of 1789। मतलब कि महिलाओं ने भी अलग अलग तरीके से जो फ्रेंच रिवॉल्यूशन 1789 में हुआ था उसमें पार्टिसिपेट किया। Before and during the days of revolution most of the women of France did not have access to good job, training और एजुकेशन, है ना। मतलब जो पहले अगर हम रिवॉल्यूशन के पहले की बात करेंगे या रिवॉल्यूशन के दौरान की बात करेंगे तो उस टाइम पीरियड पर उनके पास ट्रेनिंग वगैरह, एजुकेशन वगैरह अच्छी नहीं थी। The women were paid lower wages than those of men, है ना, उनको जो सैलरी वगैरह मिलती थी, इनकम वगैरह मिलती थी, अगर हम मेल काउंटर पार्ट से जो है वो कंपेयर करेंगे तो वो भी यहाँ पर कम होती थी। मतलब एक ही जॉब करने के जो पुरुष होते थे उनको ज़्यादा पैसे मिलते थे और महिलाओं को यहाँ पर कम पैसे मिलते थे। In order to discuss and voice their interest, women began their own newspaper and political clubs, ठीक है। तो महिलाओं ने यहाँ पर ये सोचा कि हम लोगों को यहाँ पर जो है वो कोई इंपॉर्टेंस नहीं मिल रही है, हमारे राइट्स के बारे में कोई बात ही नहीं कर रहा है, तो इन्होंने खुद के न्यूज़पेपर वगैरह लिखना स्टार्ट कर दिए, खुद के अपने पॉलिटिकल क्लब्स भी यहाँ पर बनाए। The society of revolutionary and republican women was the most famous of them, है ना। तो याद रखिएगा इनके जो भी पॉलिटिकल क्लब्स थे उसमें से जो सोसाइटी ऑफ रिवॉल्यूशनरी था और जो रिपब्लिकन वुमेन थे, है ना, ये इनके कुछ इंपॉर्टेंट क्लब्स देखने को मिलेंगे। So they demanded the right to vote and right to contest election as well as right to hold political office, ठीक है। काफ़ी सारी चीज़ों की डिमांड करी गई कि हमको वोट जो है वो देने का भी अधिकार मिलना चाहिए, इलेक्शन में खड़े होने का भी अधिकार होना चाहिए और पॉलिटिकल ऑफिस जो है वो हम यहाँ पर बना सकें वो भी हमको मिलना चाहिए, पॉलिटिकल ऑफिस भी हम यहाँ पर होल्ड कर सकें ये मिलना चाहिए। Women's movement for voting right and equal wages continued through the next 200 years in many countries of the world, ठीक है। और फिर उसके बाद यहाँ पर क्या है कि इसी तरीके से जैसे फ्रांस में लोग यहाँ पर बात कर रहे थे कि हमें यहाँ पर वोटिंग राइट्स वगैरह मिलना चाहिए, तो ये आगे के टाइम पीरियड पर भी अगर आप देखोगे तो चीज़ें बढ़ती रहीं, है ना, कि लोगों ने यहाँ पर क्या सोचा कि हम लोग जो है हमें पॉलिटिकल राइट, क्योंकि अगर आप देखोगे तो 1946 में वुमेन्स को वोटिंग राइट्स यहाँ पर मिले थे, तो काफ़ी लेट यहाँ पर हो गया था। तो इसी तरीके से जो दूसरी कंट्रीज़ हैं वहाँ पर भी अगर आप देखोगे तो उन्होंने भी इसी तरीके की चीज़ें जो हैं वो यहाँ पर आगे कंटिन्यू करी थी कि भाई महिलाओं को इस तरीके के जो अधिकार हैं वो यहाँ पर होनी चाहिए, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर 43 देखो दिया है कि आपको बताना है कि describe the social condition in France before the French Revolution. French Revolution के पहले मतलब 1789 के पहले जो फ्रांस की सोशल कंडीशन यहाँ पर थी वो यहाँ पर क्या थी वो बताना है, ठीक है। तो अब आप ये देख सकते हैं कि the French king, ठीक है, drove France into the useless war bringing the country on the verge of bankruptcy, है ना। बैंक्रप्सी मतलब जो पूरा का पूरा जिसको हम हिंदी में बोलते हैं दिवालिया घोषित होना, ठीक है। तो फ्रांस अगर आप देखोगे तो अलग अलग तरीके के जो वॉर्स थे उसमें यहाँ पर इन्वॉल्व था और इसकी वजह से अगर आप देखोगे तो कंट्री का जो इकोनॉमिक यहाँ पर कंडीशन था ये बहुत ज़्यादा खराब हो गया था। फिर उसके बाद फ्रेंच सोसाइटी जो थी वो तीन स्टेट्स में डिवाइडेड थी, है ना, वही जो first state, second state, third state. First state में क्लर्जी, सेकंड स्टेट में नोबल्स, उनको यहाँ पर कुछ एग्जम्पशंस थे, प्रिविलेजेस यहाँ पर थी। और थर्ड स्टेट्स के ऊपर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर क्या है कि टैक्सेशन का जो है वो यहाँ पर बर्डन था, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ का यहाँ पर बर्डन था, है ना। तो इस तरीके से ये सेकंड पॉइंट भी आप यहाँ पर लिख सकते हो। फिर उसके बाद बोला जा रहा है कि France was centralise monarchy and the people had no share in decision making, है ना। पूरे का पूरा जो था वो राजा का कंट्रोल था और उनका खुद का कोई डिसीजन मेकिंग यहाँ पर जो लोग होते थे उनका नहीं होता था। Administration was disorganised, corrupt and inefficient. The defective system of tax collection and operation created discontentment, ठीक है। जिस तरीके से टैक्स कलेक्शन होता था, है ना, जैसे वो तिथ्स वगैरह आप देखोगे, है ना, जो पीजेंट्स यहाँ पर चर्च वगैरह को देते थे, तो जिसकी वजह से लोगों में यहाँ पर एक डिसकंटेंटमेंट था, गुस्सा आपको देखने को मिलता था।
फिर उसके बाद यहाँ पर आप ये कह सकते हैं कि टोटल जो फ्रांस की पॉपुलेशन थी उसमें से जो पीजेंट्स थे वो 10% थे, है ना। However only a small number of them own the land and cultivated about 60% of the land was owned by the nobles, that church and their richer members of the third estate. तो इसमें यहाँ पर आपको ये चीज़ यहाँ पर बताई गई है। तो जो ज़्यादातर यहाँ पर लैंड होता था ना, उसमें अगर आप देखोगे तो क्या हो रहा है कि भाई वो चर्च के पास यहाँ पर है, है ना। और जो यहाँ पर लैंड है आप ये कह सकते हैं कि 10% जो है वो पीजेंट्स हैं, लेकिन उनके पास यहाँ पर क्या है कि लैंड बहुत कम आपको देखने को मिलेगा, तो कल्टीवेशन वगैरह भी ज़्यादा बड़े स्केल पर नहीं होगा, क्योंकि ज़्यादातर जो यहाँ पर लैंड है वो किसके पास है, वो चर्च के पास देखने को मिल रहा है। Peasants were obliged to render services to the lord, they have to work in the lord's house and field और to serve in the army, to participate in the building roads, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि जो पीजेंट्स वगैरह थे उनको यहाँ पर जो दूसरे बड़े लोग होते थे सोसाइटी के, थर्ड स्टेट के जो रिचर लोग होते थे, उनके यहाँ सर्विसेज देनी होती थी, आर्मी में पार्टिसिपेट करके जो रोड्स वगैरह को बिल्ड करना है वो सब काम यहाँ पर करना होता था, ठीक है। तो ये सोशल कंडीशन यहाँ पर थी। तो 5 पॉइंट में आप ये सब चीज़ें यहाँ पर मेंशन कर सकते हो, ठीक है। चलिए अगली बात करते हैं। बोला जा रहा है कि describe causes for the fall of Jacobean government in France, ठीक है। जो जैकोबियन गवर्नमेंट थी, है ना, वो उसमें यहाँ पर उसका यहाँ पर फॉल क्यों हुआ, है ना। मतलब सब कुछ अच्छा चल रहा था, जैकोबियंस जिस तरीके की बात यहाँ पर चाह रहे थे तो उसको फुलफिल नहीं कर पाए क्या, क्यों उनका यहाँ पर जो है वो फॉल देखने को मिला। तो बोला जा रहा है कि ये लोग ना जैकोबियन जो गवर्नमेंट थी ये पूरा का पूरा एक्सट्रीम मेजर्स के ऊपर यहाँ पर जो है ये बेस था, है ना। इसका क्या मतलब हुआ, 1793 से लेकर 1794 रीन ऑफ टेरर, रॉबर्सपियरे का जो था ये सीवियर कंट्रोल और पनिशमेंट था, और इसी वजह से क्या है कि इसको एक्सट्रीम मेजर्स बोलते हैं, है ना। पूरी तरीके से चीज़ों को कंट्रोल करना और अगर कोई यहाँ पर बात नहीं मानता है, अगेंस्ट में है, तो उसको पनिशमेंट देना, ठीक है। All those he saw as being enemies of the republic, nobles and clergy, members of other political parties और इसके खुद की पार्टी के भी, who did not agree with his methods were arrested, imprisoned and guillotined, है ना। गुलेटाइन मतलब वही जो गला काट दिया जाता था, ठीक है, वो कर देते थे। और जिसकी वजह से यहाँ पर क्या हुआ कि लोगों के मन में यहाँ पर ये लगा कि मतलब ये तो कुछ ज़्यादा ही कंट्रोल होने लग गया है, है ना, कुछ ज़्यादा ही पनिशमेंट यहाँ पर होने लग गई है। तो लोगों के मन में एक दुख जो है वो यहाँ पर होने लग गया, लोगों के मन में मतलब आप ये कह सकते हैं कि रिसेंटमेंट यहाँ पर आ गया। जैकोबियन गवर्नमेंट इश्यूड लॉज, ठीक है, placing a maximum ceiling on wage and prices, ठीक है। मतलब यहाँ पर क्या है कि उन्होंने ये भी बोल दिया कि भाई कितना यहाँ पर आप मैक्सिमम कितना दे सकते हो, ये सब भी चीज़ें बता दी गई। Meat and bread were ration, peasants were forced to transport their grain to the cities, ठीक है, and sell it at the prices fixed by the government, है ना। तो मतलब जो पीजेंट्स होते थे उनको भी यहाँ पर ये बोला गया कि भाई आपको जो भी आपने प्रोड्यूस किया है, है ना, उनको आपको शहर भेजना है और जो प्राइस यहाँ पर गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है उसी पर आप उस सामान को बेचोगे। और जिसकी वजह से यहाँ पर क्या हुआ कि this led to a feeling of resentment against the Jacobians, peasant began opposing them, है ना। और यहाँ पर फार्मर्स को लगने लग गया इससे हमको नुकसान हो रहा है, तो उन्होंने अपोज करना भी स्टार्ट कर दिया। Robespierre's government ordered shutdown of churches and converting church building into the barrack of offices. Thus the clergy turned against the Jacobian regime and hastened its fall. मतलब आप ये कह सकते हैं कि जो चर्च वाले थे उनके चर्च बंद करवा दिए गए, या जो चर्च है उनको बैरक्स में या ऑफिसेज में यहाँ पर कन्वर्ट करा दिया गया। तो पीजेंट्स भी यहाँ पर जैकोबियन से नाराज थे और जो चर्च वाले लोग थे वो भी यहाँ पर नाराज हो गए। Robespierre persuaded his policy so relentlessly that even his supporters turned against him. They began to demand, ठीक है, मॉडरेशन एंड मिडिल पाथ। और मतलब इनकी जो पॉलिसीज थी रॉबर्सपियरे की वो इतनी ज़्यादा एक्सट्रीम यहाँ पर थी, इतनी ज़्यादा सीवियर थी कि जो लोग रॉबर्सपियरे को सपोर्ट करते थे ना वो भी इनके अगेंस्ट में हो गए कि सर ऐसे काम नहीं चलेगा, है ना, थोड़ा मॉडरेट रहना पड़ेगा या फिर मिडिल पाथ हमको यहाँ पर रखना पड़ेगा। लेकिन आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि finally he was convicted by the court in July 1794, arrested and guillotined. ठीक है, फिर बाद में इनको अरेस्ट कर लिया गया रॉबर्सपियरे को, कोर्ट ने जो है इनको कन्विक्ट यहाँ पर पाया, है ना, और साथ ही साथ फिर इनका जो है वो गला, इनके जो शरीर है उससे यहाँ पर अलग करवा दिया, गुलेटाइन इनको करवा दिया गया। और इसकी वजह से आप ये कह सकते हैं कि जो जैकोबियन यहाँ पर गवर्नमेंट था उसका फॉल आपको देखने को मिलेगा। क्वेश्चन नंबर 45 देखो दिया है कि explain the role of philosophers in the French Revolution of 1789। जो फिलोसोफर्स थे, थिंकर्स थे, है ना, उनका फ्रेंच रिवॉल्यूशन में क्या रोल था ये आपको एक्सप्लेन करना है। ठीक है, सो बोला जा रहा है कि in two treatises of government Locke sought to refute, है ना, the doctrine of divine and absolute right of the monarch. मतलब इन्होंने यहाँ पर क्या है कि मतलब ये the two treatise not treatise of government जो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है, ये इनकी बुक है, इसमें लॉकी ने यहाँ पर ये कहा है कि भाई एब्सोल्यूट राइट जो है वो मोनार्क के पास यहाँ पर नहीं होना चाहिए। ठीक है, फिर उसके बाद Rousseau carried out the idea forward proposing a form of government based on social contract between people and their representative, है ना। तो सोशल कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पर होना चाहिए, मतलब लोग और उनके जो रिप्रेजेंटेटिव है उनके बीच में क्या है कि ये फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट यहाँ पर होनी चाहिए, मतलब लोग हों और लोग यहाँ पर क्या करें कि उनके रिप्रेजेंटेटिव जो है वो उनके ऊपर रूल करें। In the Spirit of the Laws Montesquieu propose a division of power within the government between the legislative, executive and judiciary. Spirit of the Laws इनकी किताब है, है ना। तो इसमें इन्होंने यहाँ पर क्या मेंशन किया मॉन्टेस्क्यू ने कि डिवीजन ऑफ पावर होना चाहिए, है ना, एग्जीक्यूटिव ब्रांच अलग होगी, लेजिस्लेटिव अलग होगी, जुडिशरी यहाँ पर अलग होगी। तो यहाँ पर क्या है कि ट्रीटाइज ऑफ गवर्नमेंट लॉकी ने यहाँ पर ये बोला, रूसे ने जो यहाँ पर ये सोशल कॉन्ट्रैक्ट किताब है इसके ऊपर यहाँ पर ये बात बताई, है ना, कि भाई लोगों और उनके जो रिप्रेजेंटेटिव हैं उनके बेसिस पे यहाँ पर एक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट दिखनी है। फिर स्पिरिट ऑफ लॉज में मॉन्टेस्क्यू ने यहाँ पर बोला कि जो भी अलग अलग ब्रांच है वो अलग अलग यहाँ पर होनी चाहिए, है ना, लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव और judiciary. The ideas of the philosopher were discussed intensely in the salons and coffee house and spread among people through books and newspaper, है ना, किताबों में और अलग अलग तरीके के जो न्यूज़पेपर्स हैं उनमें जो फिलोसोफर्स होते थे, जो थिंकर्स होते थे, उनकी बात यहाँ पर निकल कर सामने आती थी।
अलग अलग शॉप्स में भी लोग यहाँ पर डिस्कस करने लग गए इनकी बातों के बारे में, है ना, ताकि लोगों को यहाँ पर क्या है कि जब लोग डिस्कस करने लगते हैं तो फिर क्या है कि चीज़ें जो हैं वो प्रोपोगेट होती हुई आपको दिखाई देती हैं। पैट्रियोटिक सॉन्ग, ठीक है, जैसे मर्सिलाइज आप देख सकते हैं, compose by the poet Rouget de Lisle, it was sung for the first time by the volunteers from the Marseilles as they march into the Paris and so got its name. The Marseillaise is now the national anthem of France, ठीक है। और उस टाइम पीरियड पर क्या हुआ कि जो पैट्रियोटिक सॉन्ग वगैरह होते थे वो भी आपको देखने को मिले। तो आपसे पूछा जा सकता है कि फ्रांस का जो नेशनल एंथम है वो कौन सा है, वो है मर्सिलेस। और इसको पहली बार क्या है कि मर्सिलेस से लेकर पेरिस जब लोग यहाँ पर जा रहे थे तब यहाँ पर गाया गया था और उसी वजह से ये नाम यहाँ पर आपको देखने को मिला, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें थी, ठीक है, जो आप फिलोसोफर्स के बारे में यहाँ पर लिख सकते हो कि फिलोसोफर्स का क्या मानना था, किस तरीके से उन्होंने जो है वो अपनी अपनी बातें करी। देखो सिंपल सी बात यहाँ पर यह है कि अगर आपके बेसिक्स यहाँ पर क्लियर होंगे ना तो क्वेश्चन के आंसर लिखने में कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर आप ये सोचोगे कि इन सारे क्वेश्चंस को हम यहाँ पर याद कर लेते हैं, है ना, फिर इनके क्वेश्चंस के आंसर हम देंगे, तो मुझे लगता है कि वो थोड़ा डिफिकल्ट टास्क यहाँ पर होगा। आपका जो मेन पर्पस है वो ये है कि भाई आप चैप्टर को अच्छे से पढ़ो। चैप्टर को अच्छे से पढ़ने के बाद आप इन क्वेश्चंस को जब देखोगे ना तो आपको ये पता चलेगा कि क्वेश्चंस जो हैं वो आपसे किस किस तरीके से यहाँ पर पूछे जा सकते हैं। एक बार पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट अगर आपका क्लियर हो गया तो फिर क्वेश्चन कहीं से किसी भी तरीके के यहाँ पर आ जाएं, आपको कोई दिक्कत जो है वो यहाँ पर नहीं होने वाली है, ठीक है। तो ये टोटल 45 क्वेश्चंस थे जो मैंने आपको चैप्टर 1 history का फ्रेंच रिवॉल्यूशन, ठीक है, उसके मैंने आपको कराए, जिसमें आपके वेरी शॉर्ट, शॉर्ट आंसर और जो लॉन्ग आंसर है सभी तरीके के क्वेश्चंस यहाँ पर कंप्लीट हुए। अगर आपके मन में कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में आप मेंशन कर सकते हो। आपको ये सेशन कैसा लगा आप फीडबैक में भी इस बात को जो है कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हैं। बाकी क्लास 9 के बहुत सारे चैप्टर्स हैं जो आपको ऑलरेडी यहाँ पर पढ़ा दिए गए, इवन कंप्लीट सिलेबस आपको पढ़ाया गया है और जो बचे हुए पार्ट हैं वो आपको रेगुलर बेसिस पे यहाँ पर कंप्लीट कराए जाते हैं। तो अगर आप 9th class के कोई भी सब्जेक्ट के वीडियोज़ वगैरह देखने चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको कुछ इंपॉर्टेंट लिंक्स यहाँ पर दी गई हैं, आप उनको एक बार गो थ्रू कर लीजिएगा। और भी अगर आप सिस्टमेटिक तरीके से वीडियोज़ को देखना चाहते हो तो आप गूगल पर जाइएगा, magnetbrains.com जो है वो टाइप करोगे तो इंडिया के नंबर 1 100% फ्री ऑनलाइन एजुकेशन प्लेटफॉर्म पर आपकी एंट्री हो जाएगी। आप यहाँ पर देखोगे ना तो ये एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज लिखा हुआ है और यहाँ पर क्या है कि अलग अलग तरीके की चीज़ें गिवन है कि आप किस तरीके की वीडियोस देखना चाहते हो, जैसे Hindi medium, English medium, NTSE, olympiad, जो दूसरे कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन है वो सब कुछ यहाँ पर अवेलेबल है। फॉर एग्जाम्पल हमें 9th class के वीडियोस देखने हैं, हमने यहाँ पर क्लिक किया CBSE English medium के ऊपर, फिर उसके बाद हम लोग यहाँ पर गए क्लास 9th पे। जैसे ही हम लोग यहाँ पर क्लास 9th पर गए तो आपको अलग अलग तरीके के वीडियोस देखने को मिलेंगे, ठीक है। जैसे यहाँ पर भी देखने को मिल रहे हैं साइंस के, मैथ्स के वीडियोस, वैसे यहाँ पर भी आपको देखने को मिलेंगे, है ना। history हो गया, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, सिविक्स, सब कुछ अवेलेबल है। अब जैसे मान लीजिए कि आपको history के वीडियोस देखने हैं, आप वॉच now पर यहाँ पर क्लिक करो। जैसे ही वॉच now पर आप क्लिक करोगे, पूरा का पूरा जो चैप्टर है वो यहाँ पर आपके सामने अवेलेबल है। French revolution, socialism in Russian revolution, Nazism, है ना, ये सब आपके सामने अवेलेबल है। जो भी आप देखना चाहते हो उसको आप ओपन कर लीजिए। तो अगर आप यहाँ पर देखोगे तो ये फ्रेंच रिवॉल्यूशन के ऊपर आपको एक चैप्टर मैंने पढ़ाया हुआ है, वन शॉट रिवीजन वीडियो है, है ना। सब कुछ इसमें बहुत ही क्रिस्टल क्लियर तरीके से समझाया है, है ना। पूरा का पूरा चैप्टर आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा और क्वेश्चंस को सॉल्व करने में आपको कोई भी दिक्कत यहाँ पर नहीं होने वाली है, ठीक है। बाकी magnet brains पर केजी से लेकर क्लास 12 तक की जो भी क्लासेस होती हैं वो 100% फ्री होती हैं। इसका मतलब आपको कोई सब्सक्रिप्शन नहीं लेना है, कोई फीस नहीं पे करनी है, ठीक है। जो भी चीज़ें यहाँ पर आपको मिलेंगी वो फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पर अवेलेबल है। अगर आपको सेशन अच्छा लगा है तो सेशन को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दूसरे दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को ज़रूर शेयर करो ताकि लोग फ्रेंच रिवॉल्यूशन की प्रिपरेशन अच्छी तरीके से यहाँ पर कर सकें। अगले चैप्टर में और हम जो है वो कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को करेंगे, तो अगले सेशन में एक नए चैप्टर के साथ मैं आपसे मिलूंगा। तब तक keep smiling and keep preparing, लगे रहो, एग्जाम क्लियर करो। Thank you so much, जय हिंद।